Assalamu alaikum and welcome to day three of All Pakistan Chief Minister of Balochistan Gold Cup Hockey Tournament जो क्वेटा के अयूब स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स में खेला जा रहा है। याद रहे, ये newly built astro turf hockey stadium है जिसका इफ्तिताह ओपनिंग सेरेमनी से पहले खुद चीफ मिनिस्टर ऑफ बलूचिस्तान जाम कमाल खान साहब ने किया। उसके बाद यहाँ पर एक्शन का आगाज़ हुआ। आज एक बार फिर इस इवेंट में आपके लिए तीन ज़बरदस्त इंटेंस मैचेस लाइंड अप हैं जहाँ आपको छः टीमें एक्शन में दिखाई देंगी। आज का पहला मैच खेला जाएगा पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक ग्यारह बजे, जो खेला जाएगा वापडा और सिंध कलर्ड की टीमों के दरमियान। बड़ा चैलेंज होगा सिंध कलर्ड के लिए ये कि उनके सामने है वापडा जैसी तगड़ी टीम, जबकि आज का दूसरा मैच खेला जाएगा नेशनल बैंक ऑफ पाकिस्तान और पंजाब वाइट्स की टीमों के दरमियान। आज के तीसरे मैच के बारे में आपको बता देते हैं। आज का तीसरा मैच खेला जाएगा पंजाब कलर्ड और बलूचिस्तान कलर्ड की टीम के दरमियान। पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक साढ़े तीन बजे ये मैच खेला जाएगा। कॉम बॉक्स में मेरे साथ Sports मैनेजमेंट एनालिस्ट अली अब्बास नकवी मौजूद हैं और उसके साथ साथ कमेंटेटर इरफान साबिर साहब ने भी हमें ज्वाइन किया हुआ है। Welcome gentleman, ज़बरदस्त डे प्लान्ड है। आप इस वक्त टीम्स ग्राउंड में दाखिल हो रही हैं जिसके बाद कौमी तराना होगा, बट मज़ा आ रहा है इस इवेंट में इरफान साहब।
जी बिल्कुल, और thankful to Government of Balochistan और स्पोर्ट्स बोर्ड जिन्होंने ये इवेंट अरेंज किया। इसके साथ साथ मैं तहे दिल से मशकूर हूँ Geo Super का, जिन्होंने इस इवेंट को लाइव टेलीकास्ट किया, जिससे ना सिर्फ यहाँ के लोगों की हौसला अफजाई हुई बल्कि तमाम प्लेयर्स अब जिस जोश खरोश से मैच खेल रहे हैं दानिश, वो जोश खरोश हमें पहले नज़र नहीं आया यहाँ पे।
Right, the teams are ready and we are all set for action here in Quetta. Ayub Sports Complex host कर रहा है इस इवेंट के तमाम मैचेस को। Let's move on um, towards the teams. Ali Abbas, uh, वापडा की as usual तगड़ी टीम नजर आ रही है हमें और कल इन्होंने दिखाया था कि क्यों नेशनल चैंपियंस हैं वापडा।
Exactly sixty six edition of the Pakistan Hockey Federation National Hockey Championship जो हुई पिंडी में, वहाँ पे वापडा ने ऑल आउट किया और बहुत ही खूबसूरत परफॉर्मेंस दी। और आज भी वापडा अपने बेहतरीन सेटअप के साथ यहाँ पर आई है। इनके पास मोस्टली इस वक्त पाकिस्तान के जो करंट प्लेयर हैं वो सारे इसके अंदर खेल रहे हैं। अगर वापडा की टीम पर नज़र करें तो पाकिस्तान का गोलकीपर वकार इस वक्त वापडा की टीम की जानिब से बतौर गोलकीपर और यहाँ पे नुमाइंदगी कर रहा है अपने डिपार्टमेंट की। अमजद अली ख़ान, आ, उसके साथ साथ अमजद अली ख़ान ये भी पाकिस्तान के वाइट के टीम के खिलाड़ी थे।
इस वक्त स्क्रीन पे अली अब्बास हम सिंध कलर की टीम दिखा रहे हैं, तो let's talk about them first और फिर हम वापडा की टीम को भी डिस्कस करते हैं।
जी जी ये सिंध की टीम में खुर्शीद हैं गोलकीपर, उसके साथ गुलाम अली जो कि टीम की क्यादत कर रहे हैं, सिराज चांडियो हैं, बासित सोलंगी हैं, हुसैन अब्बास, आसिफ फ़र्रुख, दानियाल, हारिस, जवाद चांडियो, अब्दुल कादिर, दानियाल ये रिजर्व गोलकीपर हैं, फैसल रज़ा, शुएब रज़ा, तकी रज़ा, गुलाम रसूल, शाहिद रब्बानी, अली रज़ा, आतिफ मलिक और आरिफुल्लाह।
तो कैसा चैलेंज रहेगा <laughs> सिंध कलर के लिए ये इरफान साबिर, because कल हमने देखा बहुत ही ज़बरदस्त कॉम्बिनेशन के साथ वापडा की टीम हमें खेलते हुए नजर आई। वापडा के प्लेयर्स को भी हम डिस्कस कर लेते हैं। आपके सामने वापडा के नाम मौजूद हैं। This is the team. Waqar गोली हैं उनके, उसके साथ साथ दीगर प्लेयर्स की बात करेंगे इरफान साबिर।
हाँ, यकीनन जैसे अली अब्बास नकवी साहब ने बताया कि करंट पाकिस्तानी टीम जो है उसके भी काफ़ी प्लेयर्स इसमें खेल रहे हैं, तो यकीनन एक टफ चैलेंज है सिंध के लिए। मगर जैसे ही विसिल के साथ मैच शुरू हुआ, बॉल सिंध के हाफ में, यहाँ से राइट विंग से बॉल लेके आगे चले, सही तरीके से रोक न सके, बॉल साइड लाइन क्रॉस कर गई। वापडा साइड लाइन की एटीन लेते हुए चेंज किया राइट विंग की जानिब, यहाँ से आगे बॉल देने की कोशिश की मगर गलत पास, बीच में इंटरसेप्ट किया बॉल, एक मरतबा फिर गलत पास, अंपायर की विसिल के बॉल साइड लाइन क्रॉस कर गई।
कल भी हमने वापडा की जो स्ट्रैटेजीज देखी, हर प्लेयर का रोल हमें डिफाइन नज़र आया। हर प्लेयर को पता है कि उसकी पोजीशन क्या है, हर प्लेयर को पता है कि इस प्लेयर ने पेनल्टी पर अपना रोल अदा करना है, इस प्लेयर ने इस पोजीशन पर अपना रोल निभाना है। तसव्वुर भी बड़े एक्शन में नजर आया मैं अली कल।
जी बिल्कुल दानिश, कल वापडा टीम बहुत ही कंपोज खेली और उसने बेहतरीन स्ट्रेटजी का मुजाहरा किया। जो लेटेस्ट गेम पैटर्न थे उसके डिज़ाइन पे वो खेले और उन्होंने फ़तह हासिल की। वापडा का बुनियादी तौर पे काम यह है कि सबसे पहले बॉल पोजीशन हासिल करते हैं, उसके बाद पेनिट्रेशन टुवर्ड सर्कल और स्ट्राइक एंट्रीज जितनी हैं वो मैक्सिमम से करने की कोशिश करते हैं। अपने विंगर साइड पे ख़ास तौर पे अपनी राइट साइड को बहुत ज़्यादा वो यूज़ करते हैं। इसी हवाले से वापडा चूँकि चैम्पियन टीम है और वो they know better about their field.
एक चीज़ में माहिर हमें कल वापडा के प्लेयर नजर आए और वो थे शॉर्ट कॉर्नर्स हासिल करना। कल बारहा टीम में दाखिल होकर उन्होंने स्ट्रेटेजिकली शॉर्ट कॉर्नर्स हासिल किए और उससे फ़ायदा भी उठाया। पाँच सिफर से शिकस्त दी थी कल उन्होंने हरीफ टीम को। आज देखते हैं क्या होगा। एक और शॉर्ट कॉर्नर मिल गया इरफान।
बिल्कुल सही कह रहे हैं दानिश, डी में दाखिल होते ही उन्होंने सबसे पहले शॉर्ट कॉर्नर हासिल किया और ये मैच का पहला शॉर्ट कॉर्नर पेनल्टी कॉर्नर लेने के लिए आए हैं।
उमर भुट्टा बॉल इंजेक्ट करेंगे। तसव्वुर देखते हैं क्लीनली कलेक्ट करते हैं या नहीं। कल इनिशियली थोड़ा सा स्ट्रगल कर रहे थे।
आए, बाल फेंकी, रुकी और स्कूप किया, अच्छा से बॉल अभी तक डी में है, खतरनाक हो सकता है, डी से बाहर गई। वापडा अभी तक बॉल की पोजीशन वापडा के पास। बड़ी अच्छी बात यह है कि छोटे छोटे पासेस और उसके साथ साथ बीच में चेंज करते हैं, लेफ्ट से राइट, राइट से लेफ्ट विंग पे। बॉल पोजीशन अभी तक डी में दाखिल होने की कोशिश की, यहां से पास दिया मगर बॉल
सिंध कलर के गोली खुर्शीद मेहर बॉल मिस कर गए थे, कोई कनेक्शन नहीं था डी के अंदर, वरना महंगा पड़ सकता था ये। और
अच्छी ट्राई यहाँ से दानिश, बड़ी अच्छी ट्राई, मैं गोलकीपर बर वक्त अपनी टांग को स्प्रेड किया और बॉल बाहर। पहला हमला वापडा की जानिब से और इसमें बड़ा अच्छा कॉम्बिनेशन था अली अब्बास, दोनों विंग्स की जानिब से इन्होंने इंटरचेंज किया।
बिल्कुल सही फरमा रहे हैं आप, लेकिन जहाँ तक देखा जाए तो वापडा एक एक्सपीरियंस टीम है, एक बलूचिस्तान की टीम, सिंध की टीम आपको पता है सूबे की टीम है और ये वो खिलाड़ी हैं जिसमें सूबे में बिल्कुल यंग और यूथ पे मुश्तमिल ये खिलाड़ी हैं। दूसरी जानिब वापडा की बड़ी एक्सपीरियंस्ड टीम है। कल भी दानिश से कह रहा था there is no shortcut in age and experience। आज वापडा के खिलाड़ियों में कुछ एज एज खिलाड़ी भी हैं और एक्सपीरियंस खिलाड़ी भी हैं। सो let's hope better. मेरा ख्याल है कि अच्छा मुकाबला आज देखने में सामने नज़र आएगा।
हमारे कौमी प्लेयर्स कोई भी स्पोर्ट खेल रहे हो, हर प्लेयर ने अपने लिए गोल्स का तयन किया हुआ होता है। I am sure Sindh colour के प्लेयर्स भी अच्छी परफॉर्मेंस दिखाकर वापडा के कोचेस को इंप्रेस करने की भी कोशिश करेंगे। क्या पता कल को वो वापडा के लिए खेल रहे हैं और उसके बाद पाकिस्तान टीम से खेलने के इम्कानात रोशन हो जाए।
जी बिल्कुल दानिश, आपकी बात बिल्कुल दुरुस्त है। इसी के साथ बॉल वापडा के हाफ में यहाँ से क्लियर किया बॉल को तेजी के साथ राइट साइड से आगे निकलते हुए उन्होंने पास दिया। एक मरतबा फिर वो चीज चेंज किया उन्होंने राइट से लेफ्ट की जानिब, यहाँ से लंबा पास करने की कोशिश की गैप में, बॉल अब तक वापडा के पास डी में दाखिल हुए, यहाँ से रिवर्स में ट्राई की, कामयाब नहीं हुए बॉल और इसी दौरान इंटरसेप्ट किया, बड़ी उम्दा इंटरसेप्शन सिंध के डिफेंडर की। इस तरह खतरा टला।
बहुत ही खूबसूरत पासिंग मूव था ये जो डेवलप किया वापडा ने। अब एक बार फिर आप देख सकते हैं तसव्वुर और उमर भुट्टा का क्या कॉम्बिनेशन है हाफ में।
जी बिल्कुल, ये अपना स्ट्रेटेजिकली बड़ी अच्छा पैटर्न है और ये सेंटर हाफ के साथ मिलके बहुत ही खूबसूरत खेल पेश कर रहे हैं। इस वक्त अगर देखा जाए तो बाहर वकास शरीफ ओलंपियन जो हैं वो भी इस टीम की कोचिंग के फ़राइज़ सर अंजाम दे रहे हैं। तो अपने कोच की हिदायत पे अमल करते हुए गेम अब काफ़ी तेज़ हो गई है। देखिए अब भुट्टा को गैप दिखाने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन साथी खिलाड़ी ने बड़ा मार्क किया हुआ है मुखालिफ खिलाड़ी ने उनको, तो किसी भी सूरत सिंध कोशिश कर रहा है कि ये आगे बढ़ने ना पाएँ। अभी बॉल सिंध के पास, सिंध के खिलाड़ी ने अपने राइट आउट को बॉल दी, राइट आउट ने डॉज करने की कोशिश की लेकिन दिफाई खिलाड़ी वहाँ पे मौजूद थे, उनका कैरेट हुआ और बॉल दोबारा सिंध के लेफ्ट हाफ के पास बॉल है, राइट हाफ के पास बॉल।
सिंध के यंग प्लेयर्स कोशिश पूरी कर रहे हैं बॉल को पोजेस करने की, लेकिन एक नहीं चलने दे रहे हैं वापडा के डिफेंस प्लेयर्स उनके सामने।
जी बिल्कुल दानिश, इसी दौरान में साइड लाइन के एटीन तसव्वुर, यहाँ से उन्होंने बैक पास किया। तसव्वुर वापडा के कप्तान भी है, एक मतलब बड़ी खूबसूरती के साथ इंटरचेंज यहाँ से लेफ्ट से पूरे राइट विंग को उन्होंने क्रॉस किया। बड़ी अच्छी बात दानिश इसमें यह है कि सिंध के प्लेयर्स बिल्कुल भी इंप्रेस नजर नहीं आते हैं, वो जहां पे मौका मिलता है वो भी पेनिट्रेशन करने की कोशिश करते हैं और बड़े अच्छे तरीके से ब्लॉक कर रहे हैं। इस तरह डी में बॉल है, एक मरतबा फिर बड़ी उम्दा क्लियरेंस।
The impressive thing is कि सिंध मुकम्मल तौर पे टक्कर देते हुए और किसी भी हवाले से इम्प्रेस होने की कोशिश नहीं। यहाँ पे बॉल आई लेफ्ट से, देख रहे हैं आगे डी में आगे बॉल की, यहाँ से लेफ्ट ट्राई की उन्होंने, एक मरतबा फिर गोलकीपर बीच में आए और एक कॉर्नर की हिट मिली है।
पाकिस्तान वापडा और सिंध कलर के माबैन ये मैच जारी है और मैच का पहला क्वार्टर जारी है। दोनों टीमें अभी तक कोई गोल नहीं कर सकी। दोनों टीमों ने भरपूर कोशिश की है। वापडा की तरफ से ज़्यादा हमले किए गए हैं सिंध कलर्स की टीम पर, लेकिन एक पेनल्टी कॉर्नर हासिल करने के बावजूद वापडा ने अभी लॉजिकली कोई आउटकम हासिल नहीं की। खतरनाक साबित हो सकता है। वापडा के खिलाड़ी अटैक पर थे, सिंध के खिलाड़ी ने बड़े खूबसूरत तरीके से बॉल लेकर बॉल को क्लियर किया और इस वक्त तौसीक के पास बॉल है।
वापडा के खिलाफ कोई भी टीम खेल रही हो, उसका गोली तगड़ा होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि ताबड़तोड़ हमले जारी हैं। एक बार फिर वापडा ने प्रेशर में डाला हुआ है सिंध कलर के प्लेयर्स को।
जी हाँ बिल्कुल, साइड लाइन की डी में दाखिल होने की कोशिश, यहाँ से देख रहे हैं मौका ले, रिवर्स किया उन्होंने, बॉल अब भी वापडा के पास डी में है, पेनल्टी कॉर्नर लेने की कोशिश, यहाँ से एक मरतबा फिर क्लियर किया, अंपायर ने फाउल की विसल बजाई, top of the D foul मिला है वापडा को, खतरनाक हो सकता है। तौसीफ आए हैं लेने की, यहाँ से उन्होंने पास किया back, top of the D, एक मरतबा फिर बड़ी उम्दा इंटरसेप्शन, अच्छा डिफेंस अब तक गोलकीपर और उनकी डिफेंस डिफेंसिव डिफेंस लाइन बड़ी अच्छी है, तगड़ी है। दानिश, इन्होंने बड़े तगड़े और मुस्बत हमले अब तक पसपा किए हैं।
बैलेंस रखना बहुत ज़रूरी है यहाँ पर। डिफेंस लाइन जितनी भी अच्छी हो, अभी तक हमने ये नोट किया है, जब तक आपके ऊपर ताबड़तोड़ हमले होते रहेंगे, आप उसका जवाब ऑफेंसिवली नहीं देंगे तो आप फंसे हुए रहेंगे, प्रेशर में रहेंगे and eventually the defence line breaks.
इस वक्त बॉल है भुट्टा के पास। भुट्टा ने बॉल खिलाने की कोशिश की, लेफ्ट इन के पास बॉल, लेफ्ट इन बॉल को लेकर आगे तेजी से बढ़े, एक खूबसूरत अली के पास बॉल, उन्होंने ट्राई की और गोलकीपर के पास गई, गोलकीपर ने बड़े अच्छे तरीके से सेव किया। वापडा अभी तक डेंजर जोन में है और बॉल को बड़े तरीके से क्लियर किया सिंध की टीम ने। बहुत ही अच्छे तरीके से सिंध की टीम ने उसको दिफाई अंदाज में उसको लिया और बॉल इस वक्त गोल लाइन क्रॉस कर गई है।
सर धड़ की बाजी लगाई इस वक्त सिंध कलर के प्लेयर्स ने, खासतौर पे खुर्शीद मेहर की तारीफ बनती है यहाँ पर। Is doing a really really good job, quick reflexes का मुजाहरा कर रहे हैं और इस बार तीन अटेम्प्ट्स हुई थी ऑन गोल और तीनों में अपने आप को नीचे लाने में कामयाब हुए और बॉल को गोल तक ना जाने दिया।
बिल्कुल, इस मतलब स्कूप करके आगे बॉल पहुंचाई, प्रेशर रिलीज करने की ये भी एक टैक्टिक्स है कि आप किसी तरीके से बॉल को दूसरे हाफ में पहुंचाएं। और जैसे कि अभी आपने देखा कि बहुत ही ताबड़तोड़ हमले किए, एक चीज़ जहां जिस चीज़ का फुकदान नज़र आ रहा है वापडा की जानिब से, फिनिशिंग नहीं नज़र आ रही है, और इसी के साथ साथ बड़ी अच्छी डिफेंस खुसूसन गोलकीपर की, जिन्होंने एक, एक दो यकीनी गोल बचाए हैं। एक मरतबा फिर इस मरतबा लेफ्ट की जानिब से दाखिल होना चाहते थे डी में और मैच का दूसरा पेनल्टी कॉर्नर हासिल किया वापडा ने। बड़ी उम्दा काविश, जहां पे देखा कि यहां से वो मुड़ के अटैक नहीं कर सकते, वहां पे उन्होंने फौरी तौर पे पेनल्टी कॉर्नर लिया। ये देखें एक्शन रिप्ले में, ये इस जगह पे पुश किया थोड़ा सा उन्होंने डिफेंस डिफेंडर ने इनके सिंध के, और पेनल्टी कॉर्नर लेने में कामयाब हुए। दानिश दूसरा पेनल्टी कॉर्नर हासिल किया है।
बिल्कुल एक और सुनहरी मौका है ये वापडा के पास कि वो लीड ले जा सकें इस मैच में और आप इस मैच में अपना खाता खोल सकें।
वापडा की टीम एक शॉर्ट सी मीटिंग के बाद पेनल्टी कॉर्नर स्ट्रेटजी डिस्कस करने के लिए और इसके साथ ही इंजेक्टर को उन्होंने बुलाया है।
इस बार उमर भुट्टा इंजेक्ट नहीं कर रहे हैं अली बॉल।
जी, इंजेक्ट करने के लिए अली अजीज आए हैं। डबल ड्रैग फ्लिक पैटर्न के साथ वापडा इस वक्त ड्रैग फ्लिक लगाने की कोशिश में है। देख तेज ड्रैग फ्लिक और अलीम बुलाल ने खूबसूरत गोल कर दिया। बहुत ही खूबसूरत ड्रैग फ्लिक थी, एक तेज इंजेक्शन हुई, उसके बाद खूबसूरत अंदाज में बॉल को रुका, तेज ड्रैग फ्लिक हुई और गोलकीपर देखते के देखते रह गए। खुर्शीद ने बहुत कोशिश की लेकिन ये इतनी तेज बॉल का सामना नहीं कर सके और गेंद गोल पोस्ट के अंदर चली गई। वापडा को एक गोल की बर्तरी हासिल हो चुकी है।
क्या खूबसूरत ड्रैग फ्लिक मारा है। You could actually hear the swishing sound. इतनी स्पीड थी इस ड्रैग फ्लिक की, नेट भी आपको गवाही दे रहा था कितना जबरदस्त ड्रैग फ्लिक था।
जी बिल्कुल दानिश, तो जो खतरा मंडला रहा था बिलाखिर फ्रूटफुल हुआ और पहला गोल करने में वापडा कामयाब। बॉल अब भी वापडा के पास, राइट साइड से राइट आउट, देख रहे हैं आगे के कौन तैयार है। एक मरतबा फिर सेंटर सेंटर में बॉल अपनी, यहां से उन्होंने लेफ्ट फिंगर को फीड किया, देख रहे हैं वो भी बड़ी अच्छी बॉल पोजीशन और पासिंग, बॉल को कंट्रोल भी बड़ा अच्छा किया हुआ है वापडा। खूबसूरत पास, मगर इससे फायदा उठाने में कामयाब नहीं हुए। कोई भी फॉरवर्ड वहां पे ऐसा मौजूद नहीं था। बॉल डिफ्लेक्ट होके बाहर गई, कॉर्नर की हिट मिली है। नए रूल्स के मुताबिक कॉर्नर अब पेनल्टी पच्चीस लाइन से लिया जाता है। एक मरतबा फिर कॉर्नर हासिल किया,
थोड़ा और aggressively man to man mark करने की जरूरत है। आप नोट करेंगे सेंटर लाइन से काफी फ्रीली मूव करने की इजाजत दी जा रही है वापडा के प्लेयर्स को, रूम दिया जा रहा है मूव्स बनाने का। एक बार फिर खतरे में सिंध कलर की टीम।
अच्छी ट्राई एजाज की और ये बॉल गोल लाइन क्रॉस कर गई। तो जैसे कि दानिश ने अभी कहा, वापडा ने इस मैच में जो चीज खूबसूरती उनकी नजर आ रही है, उन्होंने ओपन गेम किया हुआ है। लेफ्ट से राइट विंग, राइट से लेफ्ट विंग, ये नहीं है कि एक ही विंग की तरफ तमाम प्रेशर डाला हुआ है, और इसी वजह से जब ओपन गेम होती है तो पेनिट्रेशन ज्यादा मिलती है। अब्बास
तसव्वुर तसव्वुर बॉल, तसव्वुर ने अपने सेंटर ऑफ बॉल को बॉल दी, सेंटर ऑफ तसीक अरशद, उनके पास बॉल, उन्होंने राइट साइड से बिल्डअप करने की कोशिश की है। वापडा इस वक्त एक और कोशिश में और खूबसूरत ट्राई थी, लेकिन बड़े ही टाइम से पहुंचे खुर्शीद वहां पे गोलकीपर सिंध कलर्स के, और गेंद जो है वो साइड गोल लाइन क्रॉस कर गई। इस वक्त बॉल है सिंध कलर्स के पास, फुल बैक से राइट हाफ, राइट हाफ को ने उनको डॉज करने की कोशिश की, लेकिन वापडा के खिलाड़ी वहां पे मौजूद थे।
ये डिफरेंस आपके बिल्कुल सामने है, जहां सिंध की टीम आगे मूव करना शुरू करती है, डिफेंस लाइन उनको वहीं रोक देती है। बिल्कुल एक दो पासेस करने का भी मौका नहीं दे रही वापडा की टीम सिंध को।
देखिए, मैंने जिस तरह पहले अर्ज़ किया कि ये पाकिस्तान के करंट प्लेयर्स इसमें खेल रहे हैं टीम के, और ये सारे जानते हैं जदीद हॉकी को, गेम पैटर्न को, और इसमें बड़े वेल वर्स्ड हैं ये। तो मेरे ख्याल में उनको ये चांस देना भी नहीं चाहिए, यही तकाजा है उनकी प्रोफेशनल गेम का भी। तो अपने मनसब के मुताबिक खेल रहे हैं बच्चे इन दोनों में। और दूसरी जानिब सिंध की टीम भी खूब मुकाबला कर रही है अपने हाफ में, दिफाई लाइन उनके अच्छे तरीके से खेल रही है, ख़ासतौर पर उनके गोलकीपर खुर्शीद बहुत अच्छा खेल रहे हैं। लेकिन अभी देखिए कि अभी मैच का पहला क्वार्टर है, एक गोल हो चुका है और बड़ा ही तेज़ ट्रैक फ्लिक पे गोल किया था वापडा ने पेनल्टी कॉर्नर पे। नौवें मिनट में ये पेनल्टी कॉर्नर उन्हें मिला था और नौवें मिनट में ही अलीम बिलाल ने ये खूबसूरत गोल तेज़ ट्रैक फ्लिक पे किया था वापडा की जानिब से और वापडा को एक गोल की बर्तरी हासिल।
खूबसूरत पेस बना के रखी हुई है वापडा के प्लेयर्स ने, बिल्कुल सेटल होने का मौका नहीं दे रहे। एक बार फिर डी में दाखिल होना चाहते हैं और बॉल एज लग के ऊपर गया।
अंपायर की whistle, top of the D, foul foul मिला है वापडा को। बैक पास किया, ये बड़ी अच्छी बात है कि जहां वो देखते हैं कि आगे रास्ता नहीं है, बैक पास करके एक मरतबा फिर हमला करते हैं। और दानिश, एक बात मैं आपको बताऊं कि पहला हाफ अमूमन यहाँ पे तेज़ ही होता है। क्वेटा ज़रा हाइट पे वाक़ है, ऑक्सीजन की थोड़ी कमी है यहाँ पे, मगर जैसे जैसे मैच प्रोग्रेस करता है आप देखते जाएंगे कि प्लेयर्स की परफॉर्मेंस में थोड़ी बहुत फर्क आता जाएगा। तो पहला हाफ है, बड़ा तेज गेम हो रहा है, स्पेशली वापडा की जानिब से।
अभी तक हमने तीन दिन में बड़ा जबरदस्त फिटनेस का स्टैंडर्ड देखा है अली, और हमने ये भी देखा है कि टीम्स हर क्वार्टर में अपने एनर्जी लेवल्स को बढ़ाती आई हैं, इंटेंसिटी बढ़ती देखी है हमने।
देखिए, वापडा एक बड़ी प्रोफेशनल टीम है। मैंने जितने भी प्रोफेशनल डिपार्टमेंट बड़े अच्छा Sports में काम कर रहे हैं उसमें एक वापडा भी है, और वापडा के साथ बड़ी एक उन्होंने एक बड़ी कोहना मश्क अपनी टीम लगाई हुई है, जिसके साथ साथ कायरोप्रैक्टर भी उनके साथ मौजूद हैं, अदील उनका नाम है। बहुत ही खूबसूरत अंदाज में वो बच्चों को ट्रेन उसी वक्त वो ट्रीटमेंट देते हैं। और बिलीव you मी के कायरोप्रैक्टर हर एक टीम के साथ होना चाहिए। ये एक ऐसा शोबा है जिसमें फौरी तौर पे विद इन थ्री सेकेंड वो बच्चे को खेलने के लिए, अगले पंद्रह मिनट खेलने के लिए वो तैयार कर देते हैं। तो वापडा के पास कायरोप्रैक्टर है, फिजियोथेरेपिस्ट है, उसके अलावा उनके पास मेडिकल की फैसिलिटीज़ हैं, साथ एनर्जी ड्रिंक्स वगैरह वो सारा कुछ इस्तेमाल करते हैं जो कि इस वक्त वक्त की तकाजा है।
All Pakistan C M Balochistan Gold Cup hockey tournament Geo Super पर आप बराह रास्त देख रहे हैं। एक बार फिर अटेम्प्ट किया और एक और गोल वापडा का, what a beautiful goal.
बहुत ही खूबसूरत गोल, बिल्कुल गोल पोस्ट के सामने राना वहीद को बॉल मिली और उन्होंने कोई गलती नहीं की, बॉल सीधी नेट के अंदर, गोलकीपर ने कोशिश की। ये एक्शन रिप्ले में देखें आप, ये बॉल मिली और जहां से सीधी उन्होंने बॉल नेट में फेंक दी। दूसरा गोल, वापडा को दो गोल की बरतरी हासिल। इसी के साथ पहला क्वार्टर खत्म हुआ।
वापडा लीविंग टू लव और पहले क्वार्टर के अख्ताम पर वापडा को बर्तरी हासिल। आप Geo Super पे तो बराह रास्त ये मैच देख ही रहे हैं, साथ साथ W W W dot Geo Super dot T V slash live पर आप लाइव स्ट्रीमिंग भी देख सकते हैं, यानी कि अगर आप घर पे नहीं हैं, टीवी पे नहीं देख सकते, कोई मसला नहीं, अपनी मोबाइल स्क्रीन्स पर या फिर लैपटॉप्स पर कहीं भी आप ये मैच देख सकते हैं।
ये दूसरा क्वार्टर स्टार्ट हो चुका है। दूसरे क्वार्टर के आगाज़ में ही वापडा को दो गोल की बर्तरी हासिल है और सिंध कलर्स जो है वो दो गोल के खसारे में है। इस वक्त वापडा ने दोबारा अटैक किया है। राना वहीद दो तीन खिलाड़ियों को डॉज देते हुए ग्राउंड डी के अंदर दाखिल हुए। एक खतरनाक अटैक, दो तीन ट्राई की हैं डिफरेंट अंदाज में। तौसीक अरशद थे, राना वहीद थे, लेकिन फाउल करार पाया और अंपायर महमूद ने कहा कि ये सिंध के हक में फाउल है और बॉल इस वक्त डेंजर जोन से बाहर आ गई है। दोबारा वापडा के पास बॉल, वापडा के खिलाड़ी इजाज, इजाज के पास बॉल, उन्होंने दो तीन खिलाड़ियों को डॉज देने के बाद एक्सट्रीम लाइन पे चले गए हैं, गोल लाइन पे, वहां पे उन्होंने डी टॉप की तरफ बॉल खिलाई और ये एक ट्राई थी, लेकिन गोल पोस्ट से कई गज ऊपर से ये ट्राई जो है मिस होके चली गई।
क्या खूबसूरत मूवमेंट क्रिएट किया था राना वहीद ने, तीन प्लेयर्स को डॉज करते हुए आए और आखिर में बहुत करीब आ गए थे, एक बार फिर खूबसूरती से डॉज करके। Good stuff by the goalie Khurshid.
जी हाँ, बहुत अच्छा। अगर अली अब्बास साहब को याद हो तो एटीज़ में यही इसी टाइप की मूव हसन सरदार ने इंडिया के खिलाफ राइट विंग से बनाई थी और गोल पोस्ट के सामने से गुजरते हुए लेफ्ट फ्लिक किया था, बॉल गोल के अंदर गई थी। तो मुझे वो याद आ गया मैच। एक मरतबा फिर इस मरतबा बॉल गोल पोस्ट के अंदर, तीसरा गोल वापडा का। बहुत ही खूबसूरत उमर भुट्टा इंटरनेशनल प्लेयर हैं।
शानदार कंट्रोल का मुजाहिरा इरफान,
बिल्कुल जी, ये देखें यहाँ पे बॉल इनके पास आई है, इन्होंने बॉल को किस तरीके से कंट्रोल किया, आए ये गोलकीपर को इस तरफ डॉज दिया और बिल्कुल तकरीबन जीरो एंगल था, यहां से बॉल नेट पोस्ट में, गोल पोस्ट में फेंक दी।
इसको कहते हैं कंट्रोल और एक्सपीरियंस का बैलेंस। जबरदस्त हॉकी का मुजाहरा किया उमर भुट्टा ने और भरपूर एक्सपीरियंस का इस्तेमाल करते हुए नेट में पहुंचाया बॉल को।
मुकाबला तो दिले नातवा ने खूब किया, गोलकीपर की बड़ी कोशिश, यकीनी गोल भी बचाए हैं, मगर इस मर्तबा उमर भुट्टा उन्हें डाल देने में कामयाब हुए। एक मर्तबा फिर बॉल वापडा के पास, मुसलसल बॉल वापडा के कंट्रोल में, बड़ी उम्दा बॉल पोजीशन, बगैर देखे पास दिया, आगे कोई नहीं था, बॉल गोल लाइन क्रॉस कर गई। वापडा अपना दबाव बढ़ाते हुए सिंध को अपनी हिकमत अमली तब्दील करनी पड़ेगी।
मौका बिल्कुल नहीं दे रहे हैं इरफान। वापडा के प्लेयर्स इनको दबोच के रखा हुआ है। जैसी बॉल पास करने की कोशिश करते हैं कोई ना कोई डिफेंडर उनको आके वहीं रोक देता है। इस बार स्कूप किया, लॉन्ग पास किया है, बट एक बार फिर सिंध के गैलरी में बॉल।
बड़े बड़े ही लंबे अरसे के बाद बॉल, और यहां से ट्राई की, बॉल सीधी गोल पोस्ट में। जैसे ही दानिश ने कहा कि मौका नहीं दे रहे हैं, दबोच के रखा हुआ है, मेरा ख्याल है बॉल आवाज शायद ग्राउंड पर चली गई दानिश, और सिंध के प्लेयर ने राइट साइड से मूव बनाई। ये देखें यहां से इन्होंने बॉल डी में फेंकी, ये इनके पास आई, यहां से इन्हें मौका मिला, बिल्कुल नेट के सामने थे, सीधी डिफ्लेक्शन देखें यहां से।
खूबसूरत प्रेजेंस ऑफ माइंड थी अली, बहुत जबरदस्त। Pace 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 is the name of the game. Pace को इस्तेमाल किया सिंध ने इस बार और कोई मौका नहीं मिला डिफेंडिंग लाइन को वापस की। एक बार फिर चार्ज पे Sindh is making a comeback here.
Ji, centre line cross की, आगे देख रहे हैं कि किसे पास देना चाहिए, बैक पास किया। बड़ा कॉन्फिडेंस लगता है इस गोल के बाद बढ़ा है उनका। वापडा एक मरतबा फिर बॉल ली, लेफ्ट से आगे जा रहे हैं, सेंटर की तरफ जाते हुए आठ नंबर की जर्सी में बड़ा उम्दा पास, और एक मरतबा फिर गोलकीपर का बड़ा ही उम्दा सेफ, और गोलकीपर थोड़ा गुस्से में है कि ये अनमार्क कैसे जा रहे थे।
एग्जैक्टली, अमूमन गोलीज अपनी डिफेंडिंग लाइन पर बहुत ज्यादा गुस्सा करते हैं क्योंकि उनसे बर्दाश्त नहीं होता अगर उन तक बॉल आए, और ये डिफेंस की ही गलती होती है।
जी हाँ, अनमार्क थे बिल्कुल, और बड़े अच्छी सेव की, कॉर्नर मिला है।
सिंध की जानिब से बहुत ही खूबसूरत गोल किया अब्दुल कादर ने, फील्ड गोल था
We are back live now. एक बार फिर सिंध की पोजीशन में बॉल। सिंध पूरी कोशिश कर रहा है इस वक्त टेम्पो बढ़ाया जाए और बॉल का पोजीशन रखा जाए।
उमर भुट्टा के पास।
अब एक बार फिर वापडा की पोजीशन में बॉल
वापडा के राइट आउट बॉल को लेकर आगे अंदर बढ़े और पच्चीस लाइन में तेईस में और इस वक्त डी शूटिंग एरिया में दाखिल हो चुके हैं, लेकिन इसके साथ ही पेनल्टी कॉर्नर हासिल में करने में कामयाब। अंपायर महमूद अली ने पेनल्टी कॉर्नर दिया है। वापडा को ये तीसरा पेनल्टी कॉर्नर हासिल हुआ है। दूसरे क्वार्टर में ये आ, तीसरा पेनल्टी कॉर्नर वापडा के हक में, और वापडा टीम इस वक्त छोटी सी शॉर्ट मीटिंग करने के लिए इकट्ठे हुए हैं और स्ट्रेटजी तय करेंगे, जिस तरह कोच बाहर से इशारा भी देते हैं sometime game pattern one, game pattern two. इस वक्त रीप्ले पे आप देख रहे हैं और
डिलिबरेटली कॉर्नर हासिल किया अली।
जी बिल्कुल वापडा देखती है कि जहाँ पे वो गेम में पेनिट्रेशन नहीं कर सकती, वो ग्राउंड सर्कल पे एंड गोल पोस्ट पे आप वो अटैक नहीं कर सकते, तो वो कोशिश करते हैं कि फाउल लें। इंजेक्टर उन्होंने बॉल फेंका, रुका, तेज ड्रैग फ्लिक थी, गोलकीपर ने बड़े अच्छे तरीके से सेव किया।
और एक और गोल, बहुत ही खूबसूरत गोल किया राना वहीद ने गोल किया है।
रीबाउंड पे गोल करने में कामयाब। अली, रिप्ले में हम दिखाएंगे, हम रिप्ले में भी दिखाएंगे कि गोली खुर्शीद कामयाब हो गए थे बॉल को रोकने में, लेकिन राना वहीद ने रीबाउंड पर गोल स्कोर किया। ये देखिए आपके सामने रिप्ले।
जी हाँ बिल्कुल, उम्दा सेव किया था ये देखिए, मगर जो वरी करने वाले अटैकर हैं पहुंच चुके थे और रिबाउंड पे उन्हें बॉल मिली और उन्हें कोई मौका जाया नहीं किया राना वहीद ने। और ये चौथा गोल वापडा की जानिब से।
जस्ट इमेजिन, इस वक्त सेकंड क्वार्टर का गेम जारी है और स्कोर लाइन है four one in favour of WAPDA. It's absolutely brilliant stuff by WAPDA. एक बार फिर अटैक कर रहे हैं, लेकिन क्लियर किया उसको डिफेंस लाइन ने।
एक मरतबा जी डी में यहां से ट्राई की इन्होंने, मगर डिफ्लेक्ट करने के लिए जो प्लेयर मौजूद थे, खिलाड़ी मौजूद थे, वो स्टिक से डिफ्लेक्ट ना कर सके, बॉल गोल लाइन क्रॉस कर गई। बड़े ही खूबसूरती के साथ इन्होंने ये क्रॉस किया था, अगर डिफ्लेक्ट होता तो बड़ा खूबसूरत गोल होता है।
उमर भुट्टा काफ़ी एक्सपीरियंस खिलाड़ी हैं और उन्होंने बड़ा नाप तोल के ये बॉल खिलाई थी। हमाद अंजुम वहाँ पे मौजूद थे, राना मौजूद थे, राना वहीद, लेकिन दोनों डिफ्लेक्ट नहीं कर सके। बॉल बहुत तेज़ थी। मैंने कल भी दानिश को कहा था कि ये बॉल की रफ्तार इतनी है, सम टाइम आप इंसानी जिस्म के लिए पकड़ना उसके लिए बहुत ही मुश्किल होता है। लीजिए राइट साइड से बिल्डअप करते हुए वापडा एक दफ़ा फिर कोशिश की और अच्छी ट्राई थी, गोलकीपर ने अच्छा सेव किया, गेंद गोल पोस्ट के ऊपर से गुजरी, लेकिन उससे पहले अंपायर महमूद अली ने यह फाउल करार दिया सिंध के हक में।
रिप्ले आपके सामने, एक बार फिर चार्ज किया था डी में और बड़े नपे तुले अंदाज में चार्ज किया था और डिफ्लेक्ट करना चाहते थे गोल पोस्ट के अंदर, लेकिन बॉल जरा सा बाहर चला गया। एक बार फिर चार्ज किया है डी के अंदर, रिवर्स फ्लिक,
अभी तक खतरा टला नहीं और पेनल्टी स्ट्रोक, पहला पेनल्टी स्ट्रोक हम आपको रिप्ले में दिखाएंगे। वापडा राइट लेफ्ट राइट लेफ्ट दोनों तरफ से मूव बनाते हुए, ये बड़ी ही एक, ये देखें यहां से आई, ये गोलकीपर ने रोका, बॉल ये आई, ये गलत तरीके से टैकल किया, पीछे से आके टैकल किया सिंध के खिलाड़ी ने और अंपायर ने कोई किसी किस्म की हेजिटेशन महसूस नहीं की पेनल्टी स्ट्रोक देने में। पेनल्टी स्ट्रोक लेने के लिए आए हैं तौफीक अरशद, ये इंटरनेशनल हॉकी प्लेयर हैं, स्ट्रोक लेने के लिए तैयार हैं। दानिश पेनल्टी स्ट्रोक,
सुनहरी मौका वापडा के पास लीड को एक और गोल से बढ़ाने का।
और ये बहुत ही उम्दा सेव, मगर बदकिस्मती से बॉल स्पिन होके गोल के अंदर। अच्छा एंटिसिपेट किया था गोलकीपर ने, ये देखें आप, बहुत बड़ी अच्छी एंटिसिपेशन गोलकीपर की, ये पुश किया, ये रोकने में कामयाब हो गए और उनकी बॉडी पे बॉल आई, उठते वक्त बॉल उनकी बॉडी से स्लिप होती हुई गोल लाइन क्रॉस कर गई। इस तरह पांचवां गोल दानिश।
That was sheer bad luck for Khurshid, क्योंकि खुर्शीद ने अपना काम कर दिया था, बॉल को रोक दिया था और उनको अंदाजा नहीं हुआ कि बॉल एल्बो में फंसा हुआ है और उनकी मूवमेंट के साथ बॉल गोल पोस्ट के अंदर चला गया। So unlucky.
जी, ये एक अनलकी गोल ही कह सकते हैं, लेकिन वापडा के पास डेफिनेटली एक हैंडीकैप था कि वो एक खूब खूबसूरत अंदाज में अपना बेहतरीन उन्होंने भेजा था स्ट्रोक लगाने वाला, और पेनल्टी स्ट्रोक उन्होंने कोई गलती नहीं की पेनल्टी स्ट्रोक लगाने में। और दूसरी जानिब खुर्शीद ने बहुत अच्छे तरीके से रोका, लेकिन ये एक लक थी वापडा के लिए और आज अनलकी डे था सिंध के लिए कि ये गोल जो है वो गोल पोस्ट पे चला गया।
वापडा एक मरतबा फिर इस मरतबा लेफ्ट साइड से डी में दाखिल हुए, यहां से अच्छी पोजीशन में आए और पास दिया था मगर कैरिड हुआ अपने खिलाड़ी का।
सिंध को अगर वापडा को रोकना है तो डी में दाखिल होने से पहले रोकना होगा, क्योंकि डी में दाखिल होते ही वापडा के प्लेयर्स और भी ज्यादा लीथल हो जाते हैं। अली बिल्कुल मौका नहीं देते, फौरन कॉर्नर की तरफ जाते हैं और मजीद प्रेशर डालते हैं हरीफ टीम पर।
इस मरतबा राइट साइड से अंदर दाखिल हुए, डी में माइनस जाना चाहते हैं, पास दिया, अंपायर का इशारा कॉर्नर, कॉर्नर की हिट नए रूल्स के मुताबिक पच्चीस लाइन से लेंगे, आगे आए, यहां से उम्दा पास मगर बीच में ही डिफेंडर ने इंटरसेप्ट किया, बड़ी उम्दा इंटरसेप्शन, पास दिया आगे, अच्छा मौका है, आगे सिर्फ एक डिफेंडर है, बॉल को तेजी के साथ लेते हुए लेफ्ट विंग से आगे चलते हुए बॉल को कंट्रोल किया, दो डिफेंडर साथ हैं और इसी इसमें
This is where WAPDA is more professional, क्योंकि यहां पर अगर वापडा के प्लेयर के पास बॉल होती तो फौरन बैक पास करता और सिचुएशन को अपने कंट्रोल में लेके आता, लेकिन इनएक्सपीरियंस यहीं पर नजर आता है।
जी हाँ बिल्कुल, वापडा एक मरतबा फिर राइट विंग से जाते हुए मगर फाउल की विसल बजी, सिंध को फाउल मिला।
सिंध के खिलाड़ी लेफ्ट हाफ, उन्होंने अपने फुल बैक को बॉल खिलाई, full back left half ball को लेकर आगे बढ़ रहे हैं, कोशिश कर रहे हैं गैप तलाश करने की, लेकिन उन्होंने कमज़ोर बॉल दी जो बिलाखिर सिंध के दूसरे खिलाड़ी के पास पहुंच गई। लेफ्ट आउट के पास बॉल, लेकिन सिंध के वापडा के खिलाड़ी ने उसको इंटरसेप्ट किया बड़े अच्छे तरीके से। राना वहीद इंटरनेशनल हॉकी प्लेयर, उनके पास बॉल है, उन्होंने अपने साथी अली अजीज़ को बॉल दी। अली अजीज़ अजीज़ बॉल को लेकर आगे बढ़े, एक खिलाड़ी को डॉज किया, सिंध के खिलाड़ी साथ साथ है, अली अजीज़ शूटिंग एरिया में, और ये लेफ्ट लेग के साथ गोल करने की कोशिश की, लेकिन दिफाई खिलाड़ी साथ मौजूद थे और हॉकी छूट गई थी उनके हाथ से।
स्टिक से स्टिक टकराई और एक प्लेयर की हॉकी स्टिक उनके हाथ से छूटी।
हमाद अंजुम पाकिस्तान हॉकी फेडरेशन के प्लेयर पूल ऑफ प्लेयर का हिस्सा भी हैं, बड़ा अच्छा इंटरनेशनल हॉकी खिलाड़ी, डेवलपमेंट स्क्वाड का हिस्सा भी थे पाकिस्तान डेवलपमेंट स्क्वाड का।
गलत तरीके से, डेंजरस तरीके से इन्हें चेक किया पच्चीस एरिया में और पेनल्टी कॉर्नर हासिल किया। थोड़ा सा एहतजाज सिंध के प्लेयर्स का, ये देखें पीछे से आके पुश किया, डेंजरस प्ले, पेनल्टी कॉर्नर हासिल किया।
जैसे जैसे स्कोर बढ़ता जा रहा है वापडा का, थोड़ी फ्रस्ट्रेशन भी नज़र आ रही है सिंध के प्लेयर्स में और गलत टैकलिंग नज़र आ रही है जिसकी वजह से फाउल्स हो रहे हैं। और ऐसा होता है जब तगड़ी टीम के खिलाफ आप खेल रहे होते हैं, नर्व्स पर काबू रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है।
जी हाँ बिल्कुल, ये Sports का एक हिस्सा है कि जहां पे आप,
चौथा पेनल्टी कॉर्नर मिला है वापडा की टीम को।
जी हाँ, मैच के छब्बीसवें मिनट में तौसीफ रोकी, हिट की यहां से, गोलकीपर एक मतलब फिर मौजूद और ये रिबाउंड पे पुश किया, सात छठा गोल हम्माद की जानिब से। दानिश, देखें कि गोलकीपर अमूमन आपने देखा है कि बॉल को रोक लेते हैं, मगर रिबाउंड पे कोई ना कोई फॉरवर्ड मौजूद होता है और वो दूसरा मौका नहीं देता। बॉल सीधी नेट में, हम्माद अजहर का छठा गोल वापडा की जानिब से।
The goalkeeper is doing his job, लेकिन ऐसा लगता है कि सिंध की डिफेंस लाइन रिबाउंड के लिए तैयार नहीं है और प्लेयर्स को अनमार्क छोड़ा हुआ है डी के अंदर, which is absolutely dangerous for Sindh.
बिल्कुल सही कहा दानिश आपने। इस वक्त बॉल है वापडा के पास। वापडा के खिलाड़ी एक दफ़ा फिर पेनिट्रेशन कर गए हैं डी सर्कल में और सिंध की टीम जो है उनकी दिफाई लाइन कोशिश कर रही है अपनी तरफ से भरपूर, लेकिन सिंध के खिलाड़ी जो हैं वो आपस में वेल कम्युनिकेटेड और कंपोज्ड नहीं नजर आते। जो सेकंड स्ट्रेटजी है, जो इमीडिएट आपको B policy, D policy, C policy पे जाना है, वो शायद उनके पास डेवलप नहीं है या उसके ऊपर सही तरह वर्क नहीं कर रहे कि वो किस तरह गेम को, सिचुएशन को किस तरह कोप कर सके। इस वक्त देखिए ये खतरनाक साबित हो सकता है और इजाज इजाज को बॉल ने दो तीन खिलाड़ियों को डॉज किया। अंपायर अंपायर से फाउल मांग रहे थे लेकिन फाउल नहीं मिला। इस वक्त वापडा के पास खिलाड़ी देखिए कि वो शूटिंग एरिया से भी बाहर ले आए, छोटे छोटे पासेस के साथ वो खेल रहे हैं। पच्चीस एरिया से बॉल इस वक्त सिंध के खिलाड़ी के पास और लेकिन गेंद जो है वो साइड लाइन क्रॉस कर गई।
गोली अपना मोर्चा छोड़ के आगे निकल गए थे। डिफेंस लाइन ने अच्छा काम किया जो कि गोल पोस्ट को कवर किया, वरना महंगा पड़ सकता था। अपॉर्चुनिटी नहीं मिली हिट लगाने की वापडा को।
जी हाँ, थोड़ा सा डिले भी किया उन्होंने और जैसे कि अभी ये बता रहे थे कि सिंध के पास शायद गेम प्लान नहीं है कि वो ए से बी, बी से सी को स्विच करें, मगर हम ये देख रहे हैं कि वापडा प्लान ए पे ही चल रहा है, उसे अपने प्लान में कोई भी तब्दीली करने की जरूरत पेश नहीं आई, क्योंकि बड़ी ही खूबसूरती और कामयाबी के साथ प्लान को अमली जामा पहनाते हुए एक मरतबा फिर अगरचे वापडा के हाफ में है मगर बॉल पोजेशन वापडा के पास ही है।
यार इस बच्चे को अंदर करो, ये बाहर।
साइड लाइन हिट लेने के लिए आए हैं अली अजीज, अनमार्क्ड आगे जाते हुए बिल्कुल डी में अनमार्क खड़े थे इनके फॉरवर्ड, यहां से उन्हें मिली बिल्कुल गोल के सामने ही उन्हें पेनल्टी कॉर्नर हासिल हुआ, एक और पेनल्टी कॉर्नर हासिल कर लिया Danish।
Calm down gentlemen, we are losing track. <laughs> पांचवा कॉर्नर मिल चुका है अब और um, क्या एक और uh, गोल मिलेगा वापडा को? प्लानिंग तो इसी चीज की कर रहे हैं।
वापडा के प्लेयर्स शॉर्ट मीटिंग जो अमूमन शॉर्ट कॉर्नर से पहले होती है, शॉर्ट मीटिंग करते हुए,
जैसे आपसे कुछ देर पहले अली इरफान कह रहे थे कि आ, समझ नहीं आ रहा सिंध के प्लेयर्स को, तो इसका क्रेडिट भी वापडा को जाता है। कभी राइट से अटैक करते हैं, कभी लेफ्ट से अटैक करते हैं, कभी अपनी स्ट्रैटेजी चेंज करते हैं, तो इतना कुछ हो रहा है फील्ड पे कि वो सेटल डाउन नहीं हो पा रहे हैं सिंध के प्लेयर्स।
जी बिल्कुल ऐसे ही है और मैं समझता हूँ कि ये वापडा का प्रोफेशनल गेम स्टाइल है और इसी तरह ही वो इसी वजह से वो आज वर्ल्ड अपना पाकिस्तान चैंपियन टीम भी है। लीजिए गेंद फेंकी, रुकी, तेज ड्रैग फ्लिक थी और बहुत ही खूबसूरत गोल, बहुत ही खूबसूरत गोल किया है वापडा के खिलाड़ी खिलाड़ी ने और बहुत ही खूबसूरत। लीजिए अभी
राना वहीद का एक और गोल है ये, क्या हैट्रिक हो गई है राना वहीद की? तीसरा गोल किया उन्होंने।
जी हैट्रिक हो गई है।
Oh, what a beautiful drag flick, Rana Waheed, you beauty.
बहुत ही तेज बहुत ही तेज ड्रैग फ्लिक थी राना वहीद की। राना वहीद इंटरनेशनल हॉकी खिलाड़ी हैं, बड़ा ही खूबसूरत अंदाज में उन्होंने ड्रैग फ्लिक किया।
All Pakistan Chief Minister Gold Cup की पहली हैट्रिक राना वहीद के नाम। उनकी टीम सात गोल कर चुकी है अभी तक सिंध के खिलाफ।
और अभी तक हाफ टाइम नहीं हुआ, सेकंड क्वार्टर चल रहा है। बॉल अब भी डी में, इस मरतबा अच्छी तरीके से इसको इंटरसेप्ट किया, बॉल क्लियर करने के लिए तैयार है सिंध के प्लेयर, मगर वापडा के प्लेयर अभी तक हमले के मूड में। साइड लाइन हिटिंग, हिटली रिवर्स किया, अंपायर की विसल देखनी पड़ेगी। वापडा सात, सिंध एक। और इसी
ऐसा लग रहा है वापडा की टीम अब नियत करके आई हुई है कि ज्यादा से ज्यादा गोल मारने हैं सिंध की टीम को।
जी हाँ, सेकंड क्वार्टर इख्तिताम पजीर हुआ और सेकंड क्वार्टर के इख्तिताम पे वापडा सात, सिंध एक।
Right, welcome back to All Pakistan Chief Minister Balochistan Gold Cup Hockey Tournament. आज के दिन का आगाज डोमिनेटिंग हॉकी से किया है वापडा ने, जिन्होंने सिंध कलर के खिलाफ अभी तक सात गोल स्कोर कर लिए, जबकि सिंध कलर एक गोल स्कोर करने में कामयाब हुई है। आपको जीरो नजर आ रहा था, but that's actually one. अभी तक टूर्नामेंट की सूरत हाल क्या रही है अली, because आप स्टैट्स एनालिसिस कर रहे थे हमारे लिए।
जी बिल्कुल दानिश, अब तक पूरे इवेंट में छब्बीस गोल हो चुके हैं और छब्बीस गोल का टॉल जो है ये बढ़ के जो जिस तरह का ये गेम नज़र आ रहा है, मुझे लगता है ये तकरीबन सौ के करीब ये इवेंट में गोल होंगे और इसमें छब्बीस गोल में अब तक वापडा जो है वो अभी तक के दूसरे क्वार्टर तक के इख्तिताम तक वापडा के ही सिर्फ बारह गोल हैं, यानी टॉप स्कोरिंग टीम है हमारी वापडा। उसके बाद पाकिस्तान आर्मी की टीम ने छः गोल दागे हुए हैं, तो वो भी उनका भी टॉल बढ़ेगा क्योंकि अभी ये दूसरा मैच चल रहा है वापडा का, तो वापडा के दूसरे मैच के बल्कि डेढ़ मैच तक वापडा ने बारह गोल किए हैं। और
Let's not forget अभी नेशनल बैंक ने खेलना है अली।
जी बिल्कुल, नेशनल बैंक ने खेलना है। नेशनल बैंक का आपको पता है कि सिल्वर मेडलिस्ट टीम है हमारी sixty six edition of of the National Hockey Championship। और उसके बाद आ, बात करें आ, इस इवेंट की हैट्रिक्स की, तो सबसे पहली हैट्रिक इस इवेंट की गुज़िश्ता रोज़ बनाई जो कि पाकिस्तान आर्मी के होनहार और तजर्बाकार खिलाड़ी सफ़ीर हुसैन ने इस हैट्रिक को कायम किया था। और आज दूसरी हैट्रिक इवेंट की जो है वो राना वहीद, जिसका पाकिस्तान वापडा से ताल्लुक़ है, इंटरनेशनल हॉकी खिलाड़ी, उन्होंने कायम की है।
दो क्वार्टर्स अभी भी इस गेम में बाकी। सवाल यह है कि सिंध कलर्स किस तरह अपनी स्ट्रैटेजी को तब्दील करते हैं, किस तरह इस प्रेशर को अपने ऊपर से हटाने में कामयाब होते हैं या नहीं, ये डिसाइड करेगा कि वापडा इस मैच में कितने गोल स्कोर करता है। इरफान,
जी हाँ बिल्कुल, जैसा कि मैच के आगाज़ से ये हमें मालूम हो चुका था कि वापडा ने जिस तरीके से प्रेशर बढ़ाया था कि वो गोल निकालने में कामयाब होंगे, मगर इतने ज़्यादा गोल फर्स्ट टू हाफ पे ये इतना अंदाज़ा नहीं था। मगर वापडा चूंकि एक प्रोफेशनल टीम है और इसमें लगभग नौ खिलाड़ी ऐसे हैं जो कि इंटरनेशनल प्लेयर्स हैं, ओलंपियंस हैं, तो वो यकीनी तौर पे इनसे इसी खेल की तवक्को थी। सिंध अब तक बेहतर मुकाबला करने में कामयाब हुई है, मगर उसको अपनी स्ट्रैटेजी तब्दील करनी होगी इस मैच को किसी हद तक लेवल करने के लिए। मैच गेम प्लान में उनको तब्दीली करनी पड़ेगी। वादी कोयटा जो कि बुलंद बाला पहाड़ों के दरमियान घिरी हुई है, इसका एक खूबसूरत स्टेडियम जिसमें ये पहला आल पाकिस्तान वज़ीर आला गोल्ड कप हॉकी टूर्नामेंट बराह रास्त Geo Super पे आप देख रहे हैं।
चिलचिलाती हुई धूप यहाँ पर निकली हुई है, लेकिन ठंडी ठंडी हवा चल रही है। क्या खूबसूरत मौसम है ये किसी भी किस्म के स्पोर्ट के लिए। एंड I am sure आगे आने वाले सालों में और मुतअद्दिद स्पोर्टिंग एक्टिविटीज़ हम क्वेटा और बलूचिस्तान में देखेंगे। अली
जी बिल्कुल, Directorate of Sports and Youth Affairs Balochistan का एक खूबसूरत इकदाम और पाकिस्तान हॉकी फेडरेशन और बलूचिस्तान हॉकी एसोसिएशन के ज़ेर निगरानी ये इवेंट कराया जा रहा है। पाकिस्तान हॉकी फेडरेशन की जानिब से कोहना मश्क अंपायर्स, टेक्निकल ऑफिशियल्स की टीम जो है वो इस इवेंट को सुपरवाइज़ करने के लिए मुतय्यन की गई है। और आज के इस मैच को अंपायर महमूद अली और अंपायर मुबशर सुपरवाइज़ कर रहे हैं, जबकि साजिद अब्बास जो हैं वो रिजर्व अंपायर के तौर पर अपने फ़राइज़ मनसबी सर अंजाम दे रहे हैं। और जजेस की बात करें तो जूरी जो है most important part of the game होता है। जजेस में uh, जो हैं वो शेख अली आबिद रावलपिंडी से इनका ताल्लुक है और मुनव्वर हुसैन चौधरी और डॉक्टर इरफान ज़िया बतौर जजेस जो हैं मौजूद हैं, जबकि टेक्निकल ऑफिसर के फ़राइज़ जो हैं एम याकूब सर अंजाम दे रहे हैं। इंटरनेशनल हॉकी खिलाड़ी हैं हमारे एम याकूब और एक बड़े डेडिकेटेड पर्सनैलिटी।
Wapda looking dangerous once again. एक बार फिर डी में दाखिल होना चाह रहे थे, लेकिन उनको वहीं रोकना चाहा सिंध कलर के प्लेयर्स ने और कामयाब हुए, लेकिन फाउल मिला वापडा को।
एजाज एजाज के पास बॉल, उन्होंने अपने साथी खिलाड़ी को बॉल दी, कोशिश की उन्होंने बॉल करने की। इस वक्त दोनों टीमों में कश्मकश जारी है और एम्पायर मुबशर ने पेनल्टी कॉर्नर अवार्ड किया है और ये इस मैच का सतवां छठा पेनल्टी कॉर्नर है।
As we said earlier, relax guys, we are losing count here. एक के बाद एक धड़ाधड़ कॉर्नर मिल रही है। देखें इस तरह इस बार शॉर्ट कॉर्नर हासिल किया।
ये एक्शन रिप्ले में आप देख सकते हैं उमर भुट्टा इंजेक्टर हैं, डबल पैटर्न अटैक के लिए तैयार हैं। यहाँ पे आए, बॉल सही तरीके से पुश ना कर सके।
उमर भुट्टा बिल्कुल खुश नहीं होंगे अपनी इंजेक्शन से, because काफ़ी हाई स्टैंडर्ड्स रखते हैं अपने लिए। ओलंपियन हैं पाकिस्तान के, तो इनसे उम्मीदें रखनी भी चाहिए।
बहुत ही खूबसूरत मौसम और इंतहाई दिलकश इवेंट और बहुत ही जबरदस्त चैनल पे
What a beautiful pass that was. Long pass दिया सीधा डी के अंदर खड़े प्लेयर को।
सीधा होने का मौका नहीं मिल रहा है। यहां से उन्होंने रिवर्स किया और ये आठवां गोल करने में कामयाब वापडा की टीम। सोहेल आठवां गोल करने में कामयाब हुए वापडा की जानिब से। तो तीसरे क्वार्टर के आगाज में ही पेनल्टी कॉर्नर मिला था, मगर उससे फायदा नहीं उठाया और ये फील्ड गोल किया। देखिए रिवर्स में बड़ा खूबसूरत लगता है जब आप रिवर्स स्टिक से गोल करते हैं और सीधी नेट पे जाती है। दानिश।
बिल्कुल क्विक मूवमेंट करके पास दिया और फिर इवेंचुअली अपना टाइम लिया पास देने में और गाइड किया गोल पोस्ट में बॉल को। शानदार हॉकी का मुजाहरा किया जा रहा है इस वक्त वापडा की जानिब से।
जी हाँ, एक यूनिक इवेंट जिसे हुकूमत बलूचिस्तान, Sports बोर्ड बलूचिस्तान और बलूचिस्तान हॉकी एसोसिएशन मिल के ये प्रोड्यूस कर रही है पाकिस्तान के शायकीन के लिए। और खुशाइन बात ये कि हर दिल अजीज चैनल Geo Super इसे बराह रास्त टेलीकास्ट कर रहा है। तहे दिल से मशकूर खुश बलूचिस्तान के अवाम, खुसूसन क्वेटा के अवाम और प्लेयर्स और हॉकी एसोसिएशन Geo Super की तहे दिल से मशकूर कि वो ये इवेंट, इस खूबसूरत इवेंट को पाकिस्तान, न सिर्फ पाकिस्तान बल्कि दुनिया भर में पहुंचा रही है। एक मरतबा फिर डी में दाखिल होने की कोशिश जहां से क्लियर किया, मगर पच्चीस लाइन से आगे जाने ही नहीं दे रहे वापडा के प्लेयर्स।
कुछ इसी किस्म की टोन सिंध के कोचेस की भी होगी। और यहां पर एक और गोल करने में कामयाब हो गए हैं। मैच का नवा गोल वापडा की तरफ से तीसरे क्वार्टर के चौथे मिनट में। Brilliant hockey.
देखिए, रिवर्स शूट मारी थी सीधी गोल पोस्ट के अंदर। What a hit that was. Match से पहले वार्म अप में प्रैक्टिस भी कर रहे थे एग्जैक्टली इसी रिवर्स फ्लिक की, and it's paying off here. Tauseeq Arshad का ये गोल था। कमाल हॉकी का मुजाहरा हो रहा है वापडा की जानिब से इस वक्त। एक और बार फिर मूव बनाने में कामयाब हो रहे हैं और प्रेशर में इजाफा कर रहे हैं, लेकिन गलत पास दिया और बॉल आई सिंध के पोजीशन में, पर कंट्रोल में कमी नजर आ रही है। सिंध के प्लेयर्स प्रेशर में नजर आ रहे हैं, जिसकी वजह से सिंपल पासेस भी कंट्रोल नहीं कर पा रहे हैं।
जी बिल्कुल दानिश, आपने सही कहा, लेकिन एक सूबे की टीम में और डिपार्टमेंट की टीम में डेफिनेटली एक बहुत बड़ा फ़र्क होता है और वो फ़र्क आपको इस मैच में नज़र भी आ रहा है। पाकिस्तान वापडा जो कि इस वक्त करंट चैम्पियन है आ, हमारे पाकिस्तान हॉकी की, तो उसमें मोस्टली प्लेयर्स जो हैं वो बड़े एक्सपीरियंस्ड हैं और वो बेहतर जानते हैं कि खेल को किस तरह खेला जाता है। दूसरी जानिब सिंध के खिलाड़ी जो सारी यूथ है सिंध की वो इसमें शामिल है। ये ख़तरनाक साबित हो सकता है। और
एक बार फिर अली, आपने देखा डिफेंस लाइन का एरर था कि बॉल डी तक पहुंचने दिया, वरना आसानी से रोक सकते थे इस बॉल को।
जी बिल्कुल, डिफेंस जो है वो आपस में कोऑर्डिनेटेड नज़र नहीं आ रही और उनका कम्युनिकेशन गैप भी है। दूसरी तरफ वापडा जो है बड़ी कंपोज है। देखिए एक दफ़ा फिर भुट्टा बॉल को लेने में कामयाब, उन्होंने दो खिलाड़ियों को डॉज किया, तीसरे खिलाड़ी को भी डॉज करने के बाद वो डी सर्कल में दाखिल हो चुके हैं। लेफ्ट क्लिक के साथ उन्होंने गोल करने की कोशिश की और बॉल ने बड़ा अच्छा खूबसूरत तरीके से खुर्शीद ने उसको सेव किया। गोलकीपर हैं सिंध कलर के और बॉल इस वक्त डेंजर जोन से बाहर है। अंपायर मुबशर आपको नजर आ रहे हैं इस वक्त स्क्रीन के ऊपर, अच्छे अंपायर हैं पाकिस्तान हॉकी फेडरेशन के पैनल।
बड़ी खुशाइंद बात है अली कि एक के बाद एक हमें गोलीज बड़े क्वालिटी के मिलते हैं। बड़ी रिच हिस्ट्री रही है पाकिस्तान की गोलीज के मामले में और इस इवेंट में भी हमें तमाम टीमों में ही बड़े इंप्रेसिव गोलीज नजर आए। एक बार फिर सिंध मूव क्रिएट करती हुई क्या सेंटर लाइन तक जा पाएंगे? उससे पहले ही रोक दिया जाएगा इनको, लेकिन एक बार फिर कंट्रोल का मुजाहरा किया और पास करने में कामयाब हुए। अब दाखिल हुए हैं वापडा की गैलरी में।
जी, पासिंग का फुकदान एक चीज वापडा की बड़ी अच्छी है कि ना सिर्फ वो बड़ी टीम है बल्कि वो अपनी लिमिटेशन में खेल रही है। उसने इस चीज़ को ज़्यादा एक्सप्लॉइट नहीं किया कि उसके सामने सूबे की टीम है या वो नौ गोल की सबकत हासिल किए हुए हैं, वो अभी भी अपनी लिमिटेशन में खेल रहे हैं। मगर सिंध की टीम मोस्टली अगर हम देखें तो उनमें इंडिविजुअल गेम ज़्यादा नज़र आ रहा है, छोटे छोटे पासेस या लॉन्ग पासेस का इंतहाई फुकदान है, इस वजह से बॉल पोजीशन प्लस कम है। मगर वापडा ने इसके बरक्स मिल के खेला है, एक टीम वर्क की हैसियत से खेल रहे हैं वो और कंप्लीट टीम के साथ।
वापडा की मूवमेंट्स इतनी तेज हैं, इतनी क्विक हैं कि सिंध कलर के प्लेयर्स को सेटल होने का मौका ही नहीं मिल रहा, जिसकी वजह से वो मार्किंग करने में भी नाकाम रहे हैं अभी तक।
इरफान साबिर साहब, आपने बिल्कुल सही कहा कि इंडिविजुअल गेम खेली जा रही है। इंडिविजुअल गेम जो है ये खासा ज़रूर होती है किसी प्लेयर का, किसी ऐसे सिचुएशन में बंदा दाखिल हो जाए तो वो इंडिविजुअली खेल के दिखा भी दे। आ, लेकिन आपको पता है कि इंडिविजुअल गेम में दुनिया हॉकी में सबसे ज़्यादा मेडल रखने वाली शख्सियत जो है मंजूर जूनियर, उसके साथ साथ हसन सरदार, कलीमुल्ला, ये लोग थे जिन्होंने बहुत ज़्यादा मेहनत की हुई थी और अपनी गेम पे बड़ा अबूर हासिल था इनको। तो आज अगर बच्चा ये खेलता है तो वो कम से कम उस हवाले से उसको उसकी प्रैक्टिस भी करनी चाहिए।
वापडा ने और वापडा के प्लेयर्स ने इस बात की मिसाल दी एग्जैक्टली इसी पॉइंट की अली जो आप कह रहे थे कि टीम खेल रही है एक साथ, लेकिन फिर राना वहीद जैसे प्लेयर्स इंडिविजुअल ब्रिलियंस का मुजाहिरा भी कर रहे हैं। So it's a combination, balance बड़ा जरूरी है।
बहुत ज़रूरी है इंडिविजुअल गेम के लिए, ज़रूरी है कि आप वेल ट्रेंड हों, वेल प्रिपेयर्ड हों। लीजिए, एक खूबसूरत बॉल खिलाई सिंध के खिलाड़ी ने अपने राइट आउट को, लेकिन दरमियान से बॉल इंटरसेप्ट हुई और फाउल करार पाया।
अगेन अली देखें आपने बड़ा जबरदस्त पास था, लॉन्ग पास था, लेकिन जिस प्लेयर ने कलेक्ट किया उसने टाइम बहुत ज्यादा लिया, फौरी पास करता तो मूवमेंट क्रिएट होता।
बिल्कुल बिल्कुल, एजिलिटी गेम जो है का हिस्सा है और ख़ास तौर पे हॉकी में, हॉकी के बारे में एक एब्रीवेशन बोल, बोली जाती है कि हॉकी बाई चलाकी, और जो चलाकी नहीं दिखाएगा वो पीछे रह जाएगा। तो इसमें बड़ा ज़रूरी है कि आप आपको मोबाइल अपने आप को मोबाइल रखें।
बिल्कुल, जिस प्लेयर ने पास करना है उसकी गेम अवेयरनेस, जिसने कलेक्ट करना है उसकी गेम अवेयरनेस कि बॉल पास कहाँ हो रही है, मूवमेंट के साथ कहाँ कलेक्ट करना है, ये सारी चीजें सिंध की टीम इस मैच में I am sure वापडा से सीख रही होगी।
एक लॉन्ग हेड सिंध के खिलाड़ी, उन्होंने एक खिलाड़ी को डॉज किया, दूसरे खिलाड़ी को डॉज करने के लिए तीन खिलाड़ियों को डॉज किया बहुत खूबसूरत तरीके से। इस वक्त डी सर्कल में दाखिल हो चुके हैं सिंध के खिलाड़ी, लेकिन गोलकीपर ने बड़े अच्छे तरीके से टैकल किया। गोलकीपर वकार, पाकिस्तान के गोलकीपर, उन्होंने बड़े अच्छे तरीके से टैकल किया और गेंद इस वक्त वापडा खिलाड़ी, वापडा लेफ्ट आउट से तसव्वुर इकबाल, वापडा टीम के कप्तान, बॉल को तेजी से लेकर आगे बढ़े, दाएं हाथ से बॉल को लेकर तेजी से आगे बढ़े और उन्होंने दो तीन खिलाड़ियों को डॉज करते हुए, देखिए इसको कहते हैं इंडिविजुअल गेम, लेकिन उसके बावजूद वो प्रोडक्टिव साबित हो रहे हैं अपने कार्य के लिए और खतरनाक था ये, लेकिन गोल पोस्ट के ऊपर से और गेंद जो है वो गोल पोस्ट के ऊपर से गोल लाइन क्रॉस कर गई।
अली इंडिविजुअली जिस तरह बॉल को लेके आ रहे थे ऐसा लग रहा था खुद शूट करेंगे, लेकिन उन्होंने खुद शूट नहीं किया। ये देखें आखिरी मोमेंट पर पॉज किया करके पास किया ताकि वहां से गोल हो सके।
जी, बड़ी उम्दा कोशिश थी, बॉल गोल पोस्ट से ऊपर। एक मरतबा फिर वापडा ऑन अटैक, पच्चीस लाइन पे देख रहे हैं किसे आगे पास किया, डी के टॉप ऑफ the D, मगर बॉल को सही तरीके से कंट्रोल ना कर सके। एक मरतबा फिर वापडा, अच्छी इंटरसेप्शन और बॉल को क्लियर किया। वापडा नौ सिंध एक। पहला आल पाकिस्तान वज़ीर आला गोल्ड कप हॉकी टूर्नामेंट, आज के दिन का पहला मैच।
इतना मजेदार इंटेंस मैच हो रहा है कि यहाँ पर जैकेट्स वैकेट्स उतर गए हैं, खून गरमा दिया है वापडा ने। मेरा तो एटलीस्ट भाइयों का नहीं पता मुझे, but I am absolutely loving this show from WAPDA.
बिल्कुल जी, ग्राउंड में मौजूद हर एक इस तमाशाई इस मैच से महजूज हो रहा है। मुझे तो लगता है कि शायद सिंध के प्लेयर्स भी वापडा की गेम से महजूज हो रहे होंगे।
एक मरतबा फिर सिंध ना ऑन अटैक, मगर इस मरतबा फिर बगैर देखे पास दिया। आगे दो डिफेंडर मौजूद थे वापडा के, बॉल को बड़ी आराम बड़ी आराम से क्लियर किया। लेफ्ट आउट की पोजीशन पे अच्छा पास, बॉल को हासिल किया, लेके चल रहे हैं, आगे पास दिया, डी में दाखिल होना चाहते हैं, यहां से माइनस जाने की कोशिश और इस मरतबा उम्दा कोशिश, विसल बजी और अंपायर का इशारा के पेनल्टी कॉर्नर।
अच्छी इंटरसेप्शन। गोली बिल्कुल खुश नहीं है अंपायर के इस फैसले से और ऐसा लगता है कि कार्ड दिखाएंगे, उनका हाथ पकड़ के मना कर रहे हैं कि नहीं जी, और कार्ड दिखा दिया है गोली के इस रवैये पर। अग्रेशन अलाउड है लेकिन इस किस्म का अग्रेशन अलाउड नहीं है कि आप चार्ज करें रेफरी की तरफ। गोली बिल्कुल खुश नहीं है अंपायर के दोनों फैसलों से।
जी बिल्कुल, ये देखिए यहां से लेफ्ट से लेफ्ट सिक्स से थोड़ा सा माइनस गए। अब यहां से गोल में ट्राई करना चाहते थे, यहां पे उन्होंने फाउल हासिल किया।
करेक्ट फैसला था रेफरी की जानिब से।
दानिश बिल्कुल फुटबॉल के गोलकीपर की तरह एहतजाज किया था उन्होंने। इंजेक्टर तैयार है इजाज, इस मर्तबा फिर सही तरीके से इंजेक्ट ना कर सके। दूसरा मुसलसल पेनल्टी कॉर्नर है जिसमें इंजेक्टर सही इंजेक्ट ना कर सके।
वापडा के कोच I am sure इस बात का एक्शन लेंगे because ये वो टीम है जो अपने लिए बहुत हाई स्टैंडर्ड सेट करती है और इवन दो आप लीड कर रहे हो आठ गोल से, बट इस किस्म के फ्लॉस की इजाज़त नहीं होती अच्छी टीम्स।
प्रोफेशनलिज्म में यही चीज काउंट करती है कि आप चाहे जिस भी पोजीशन पे हो, आपको अपनी जिम्मेदारी मुकम्मल तौर पे निभानी होती है। साइडलाइन की हिट लेने के लिए तैयार, यहां से पास दिया सेंटर में, अच्छा लॉन्ग पास और डिफ्लेक्ट किया, बहुत ही खूबसूरत मूव, यहां से रिवर्स शॉट की, बॉल गोल्डन क्रॉस।
इरफान और अली, लातादाद दफ़ा इन मूव्स की ड्रिल्स हुई होंगी वापडा के कैंप में, जब ये बगैर देखे और इतना स्मूथली वन टच पासेस हो सकते हैं। This is brilliant hockey from WAPDA.
जी बिल्कुल, फील्ड हॉकी में जितनी फास्ट हो चुकी है फील्ड हॉकी, अब उसमें यही चीज चलती है और वही चीज कामयाब होती है।
लाइव स्ट्रीमिंग भी आप देख सकते हैं W W W dot Geo Super dot live slash dot T V slash live पर।
जी हाँ दानिश, एक मरतबा फिर बगैर देखे पास मगर बड़ी उम्दा मार्किंग वापडा की, बॉल को बड़े आराम से उन्होंने रोका, क्लियर किया, यहां से अपने सेंटर फॉरवर्ड को दिया, बॉल लेके आगे बढ़ रहे हैं, पीछे से आके टैकल किया सिंध के प्लेयर ने, अच्छा pass top of the D, सही तरीके से रोक ना सके, बॉल गोल लाइन क्रॉस कर गई, साइड लाइन इटन मिली है वापडा को, डग आउट वापडा का।
पुरसुकून, खुश, मुतमईन।
जी हाँ बिल्कुल, इस स्कोर कार्ड पे अगर पुरसकून ना हो तैयार हैं, top of the D. Umpire की विसल कि बॉल को जिस जगह पे फाउल हुआ है वहां से लिया जाए। कॉर्नर की बैक पास किया, यहां से डी के अंदर पास किया, डिफ्लेक्ट ना कर सके। अंपायर मुबशर का इशारा कि कॉर्नर की हिट। एक मरतबा फिर तैयार हैं कॉर्नर की हिट लेने के लिए, बैक पास किया पच्चीस लाइन के करीब, डी के अंदर डिफ्लेक्ट हुई और गोल पोस्ट के ऊपर। अच्छा डिफ्लेक्ट था, अच्छे तरीके से डिफ्लेक्ट करने की कोशिश की थी। बड़ा अच्छा, मुझे याद है कि भोपाली होते थे हमारे एक आरिफ भोपाली, वो बड़ा अच्छा डिफ्लेक्ट करते थे, सेंटर फॉरवर्ड थे, जब उनको क्रॉस हिटिंग मिलती थी।
एक और एरर सिंध कलर की जानिब से, बॉल आया वापडा की पोजीशन में, उमर भुट्टा बॉल लेके आगे बढ़ रहे हैं और उनको वहीं रोका अंपायर की विसल ने।
हमारे साथ बैठे हैं अली अब्बास नकवी, टेक्निकल एक्सपर्ट हैं, उन्होंने मजीद फीड किया मुझे कि कामरान अशरफ स्पेशलिस्ट थे डिफ्लेक्शन में। डिफ्लेक्शन मॉडर्न हॉकी का एक बड़ा ही जदीद हथियार कह सकते हैं। चौरानवे का जो गोल्ड कप था उसके गोल्ड मेडलिस्ट हैं वर्ल्ड कप के। वापडा एक मरतबा फिर पेनिट्रेशन के लिए देख रही है, अच्छा पास, मौका था, बॉल अब भी वापडा के कंट्रोल में। कम बेश नब्बे परसेंट पोजेशन बॉल पोजीशन वापडा के पास रहा है। अगर हम अंदाजन भी बात करें, खतरनाक हो सकता है, गोलकीपर मौजूद है यहाँ पे और अंपायर।
एक और शॉर्ट कॉर्नर लेने में कामयाब हुए हैं। ये इस गेम का वापडा के लिए नवा पेनल्टी कॉर्नर है और अब देखना होगा कि वापडा की टीम किस तरह इस कॉर्नर से फ़ायदा उठाती है और क्या ये दसवां गोल होगा। रिप्ले में आपके सामने किस तरह पेनल्टी कॉर्नर हासिल किया। बिल्कुल एरर था सिंध कलर के प्लेयर की जानिब से, पैर वहीं रह गया उनका।
लीजिए उमर भुट्टा इंजेक्शन के लिए तैयार और डबल ड्रैग फ्लिक पैटर्न के साथ वापडा गेंद फेंकी, रुकी और एक खूबसूरत ट्रांजिशन की छोटी सी और उसके साथ ही खूबसूरत, बहुत ही खूबसूरत गोल। वापडा दसवां गोल करने में कामयाब हो गई और वापडा की टीम का ये खासा है, ज़्यादा से ज़्यादा गोल करने की कोशिश करती है और आज उन्होंने इसका अपने टारगेट को अचीव किया। रिप्ले पर देखिएगा, बहुत ही खूबसूरत तरीके से उन्होंने इंजेक्ट किया और गेंद गोल पोस्ट के अंदर, कोई खिलाड़ी उसके ऊपर रेजिस्ट ही नहीं कर पाया सिंध का।
We would like to show you that replay again. एक बार फिर हम आपको ये रिप्ले दिखाएंगे। तीसरे क्वार्टर के गेम का इख्तिताम हो चुका है और वापडा की टीम इस वक्त दस एक से लीड कर रही है।
सही मानों में डरावना ख्वाब बन गया है ये मैच सिंध कलर के प्लेयर्स के लिए, क्योंकि ये वो ख्वाब है जो ख़त्म होने का नाम ही नहीं ले रहा। एक के बाद एक गोल्स पड़े, एक बार फिर पोजीशन वापडा के पास। चौथे क्वार्टर का आगाज़ किया उन्होंने अग्रेसिव अंदाज में, ऐसा लगता है कि दर्जन से ज़ायद गोल करने की नीयत लेके आए हैं। एक बार फिर डी में दाखिल हुए हैं।
फाउल मिला सिंध को, खतरा टला, साई ऑफ रिलीफ। सिंध अब तक के मैच में आउट क्लास किया है वापडा ने सिंध को।
अब तो हमें भी घबराहट होना शुरू हो गई है जब जब सिंध के डी में दाखिल होते हैं। सिंध के कोचेस का क्या हाल हो रहा होगा।
अब तो घबराहट उस वक्त होती है जब डी से बाहर निकलते हैं, क्योंकि गेम हो ही डी में रही है। सिंध इस मर्तबा बॉल वापडा की डी में, मगर देखिए किस ही कितना कामली उस उसको कंट्रोल करते हैं और वहां से पेनिट्रेशन उनका लेफ्ट और राइट सेंटर से उन्होंने अब तक इतनी ट्राई नहीं की है। लेफ्ट और राइट विंग को फीड करते हैं, यहां से इस मरतबा फिर राइट साइड से डॉज किया, बड़ा उम्दा, दो खिलाड़ी को डॉज करके आगे जाना चाहते थे, डिफेंडर ने उन्हें वहां पे रोका, मगर सेंटर सेंटर फॉरवर्ड की पोजीशन पे अमजद अली खान
बहुत खूबसूरती से दो प्लेयर्स को डॉच किया था, लेकिन उसके बाद कंट्रोल खो बैठे। डिफेंडिंग लाइन आगे मौजूद थी।
इस मरतबा लेफ्ट विंग से दोनों अमजद अली खान सीधा डी में फेंके उन्होंने बॉल, कोई खिलाड़ी मौजूद नहीं था मगर शायद डिफ्लेक्ट होके गई है तो कॉर्नर मिला है।
अभी तक वापडा की टीम को नौ कॉर्नर्स मिल चुके हैं और दस गोल्स वापडा की टीम स्कोर कर चुकी है। कॉर्नर्स पे भी स्कोर कर रहे हैं, उसके अलावा मूव्स बना के भी प्रेशर डालकर स्कोर कर रहे हैं। बेहतरीन हॉकी का मुजाहरा किया जा रहा है। इंडिविजुअली भी प्लेयर्स अपना रोल प्ले कर रहे हैं और एज अ टीम भी भरपूर कोऑर्डिनेशन के साथ हॉकी खेलते हुए नजर आ रहे हैं। शानदार पेस नजर आ रही है इस वक्त वापडा की जानिब से। सिंध के पास कोई जवाब नहीं है वापडा के इस अग्रेशन का।
जी हाँ, पेनल्टी कॉर्नर यके बाद दीगरे तीसरा पेनल्टी कॉर्नर इस क्वार्टर का। देखते हैं कि इंजेक्टर कौन है। तौसी करशर इंजेक्ट किया, रुकी, स्कूप किया, बॉल अब तक डी में है, क्लियर कर,
तेज ड्रैग फ्लिक मारना चाहते थे, लेकिन उस तरह से ड्रैग फ्लिक लगा नहीं जिस तरह से इंटेंडेड था।
एक, एक और पेनल्टी कॉर्नर हासिल कर लिया।
रोमान इंजेक्ट करने के लिए आए हैं वापडा की जानिब से और वापडा इस वक्त सिंगल ड्रैग फ्लिक पैटर्न के साथ खड़ी है। लीजिए, रोमान ने इंजेक्ट किया, बॉल फेंकी, रुकी, तेज ड्रैग फ्लिक थी, कोशिश की, बड़े अच्छे तरीके से गोलकीपर ने रोका, अभी तक कोशिश में है और एक फ्री हिट मिली है वापडा के खिलाड़ी को, लेकिन उसे कोई फायदा नहीं उठा सके, गेंद गोल लाइन क्रॉस कर गई।
सिंध के प्लेयर्स अब एक दूसरे से भी खुश नजर नहीं आ रहे हैं। ये अच्छा मौका था क्लियर करने का, लेकिन सीधी हाथ में दे दी वापडा के प्लेयर की, जो खुद अपनी शूट को मिस कर गए।
सिंध के गोलकीपर के पैड खुले हैं और उन्होंने अपने पैड को रीटाइटन अप करने के लिए कुछ टाइम मांगा है और ये रूल में है कि वो एक दफ़ा टाइम ले सकते हैं, दूसरी दफ़ा उनको टाइम नहीं मिलता।
गोली
तो कोशिश करते हैं कि ये उनको वक्त दिया जाए और उसमें कुछ देर के लिए अंपायर ने मैच को रोका है।
जिस किस्म की मूवमेंट रही है सिंध के गोली की, ऐसा लग नहीं रहा कि उनका पैड दोबारा नहीं खुलेगा, क्योंकि उछल कूद सबसे ज़्यादा उन्हीं ने की है अभी तक।
जी, बहुत एफर्ट किया है खुर्शीद ने, जो कि सिंध कलर के खिलाड़ी और बड़े होनहार खिलाड़ी हैं। बड़े अब तक उन्होंने काफ़ी हमले रोके वापडा के, लेकिन अगर वापडा की हम हमलों की तादाद गिनी जाए तो बहुत ज़्यादा है और गोल उन्होंने अभी तक दस किए हैं और टोटल गोल जो है वापडा ने अब तक इस इवेंट में या अब तक के लिए पंद्रह गोल कर चुकी है। लीजिए, खेल दोबारा शुरू हुआ। एक लंबी हिट सिंध के खिलाड़ी की जानिब से, कोई खिलाड़ी वहां पे मौजूद नहीं था, लंबा गैप पास था और गेंद गोल लाइन क्रॉस कर गई वापडा की हाफ में।
बिल्कुल शायद इसी तरह <laughs> वापडा की गैलरी में गेम जा सकता है अगर उनकी तरफ से एरर हो, क्योंकि सिंध तो इस वक्त एडवांस नहीं कर पा रही है।
जी हाँ, प्रेशर रिलीज किया उन्होंने, कोशिश की कि बॉल वापडा के हाफ में हो। वापडा एक मरतबा फिर हमले के लिए तैयार, राइट साइड से बॉल अपने कंट्रोल में रखी, देखते हैं कि आगे पेनिट्रेशन नहीं है तो बैक पास करके, मगर बॉल का पोजीशन नहीं खोते हैं, ये अच्छी बात है वापडा की और यही प्रोफेशनल अप्रोच। एक मरतबा फिर सेंटर से यहां से दिया है राइट राइट इन को, right out, right out, ball लेके आगे बढ़ना चाहते हैं। बड़ा ही उम्दा पास, बड़ा ही उम्दा पास, यहां से उन्होंने बिल्कुल गोल पोस्ट के सामने पास किया, मगर फॉरवर्ड इसे रोक न सके, बॉल गोल लाइन क्रॉस कर गई।
खूबसूरत ड्रिबलिंग देखने का मौका मिल रहा है हमको भी, और I am sure जितने भी फैंस, हॉकी फैंस इस वक्त टेलीविजन स्क्रीन से ग्लूड हैं, उनको भी मज़ा आ रहा होगा वापडा की इस ज़बरदस्त परफॉर्मेंस को देखकर।
तसव्वुर अब्बास टीम की क़यादत कर रहे हैं, उन्होंने अपने साथी खिलाड़ी को बॉल दी। इस वक्त बॉल दोबारा तसव्वुर अब्बास के पास। तसव्वुर अब्बास ने एक लंबी स्लैप शॉट के साथ बॉल खिलाने की कोशिश की, वहां पे इजाज मौजूद थे लेकिन वो बॉल को सही तरीके से रोक ना सके और गेंद गोल लाइन क्रॉस कर गई।
ऐसा लग रहा था एजाज बॉल को कलेक्ट करके थ्री सिक्सटी डिग्री टर्न करके हिट मारना चाह रहे हैं, लेकिन फेल हो गए। बट कॉन्फिडेंस इतना ज़्यादा आया हुआ है इनके अंदर कि they trying new things Ali.
जी बिल्कुल, प्लेयर जब थोड़ा रिलैक्स होता है मेंटली फिजिकली और वो कोशिश करता है कुछ ऐसा टेक्निकल जिसके लिए उन्होंने मेहनत की हुई है, वो ज़रूर अपनी कोई ना कोई ब्यूटी ऑफ the game जो है वो ज़रूर दिखाने की कोशिश करते हैं और यही इस खेल की खूबसूरती है। हॉकी में बहुत सारे चांसेस मिलते हैं आपको ऐसी चीज़ें दिखाने के। बॉल इस वक्त दोबारा वापडा के पास, वापडा के खिलाड़ी अपने साथी खिलाड़ी को लेफ्ट आउट को पास दिया। तसव्वुर अब्बास जो कि टीम के क़यादत कर रहे हैं, उन्होंने देखे किस कदर खूबसूरती से left right left right change कर रहे हैं। किसी ज़माने में समीउल्लाह कलीमुल्लाह कलीमुल्लाह समीउल्लाह चलता था, तो ये आज भी वही सिलसिला देखें कि वापडा उसी तरह गेम को एक सेकंड में, फ्रैक्शन ऑफ सेकंड्स में उसको चेंज करती है।
और ये उसी वक्त हो सकता है अली जब आप समझते हैं एक दूसरे की पोजीशंस को, एक दूसरे के स्किल लेवल पर भरोसा करते हैं। ये उसी वक्त इस किस्म की हॉकी नजर आ सकती है and WAPDA is showing how to do it.
दसवां पेनल्टी कॉर्नर लेने में कामयाब वापडा की टीम और रोमान इंजेक्ट करने के लिए आए हैं बॉल। उमर भुट्टा इस वक्त अपनी चूँकि एक्सपीरियंस खिलाड़ी हैं, अपनी सारी टीम को जो कि ड्रैग फ्लिक करने के लिए आई है उन सबको मैनेज कर रहे थे। गेंद फेंकी, रुकी, तसव्वुर अब्बास खुद आए, उन्होंने डायरेक्ट हिट करने की कोशिश की और बहुत ही खूबसूरत गोल। गोल नहीं हो सका, गोल नहीं हो सका।
तसव्वुर ने खुद बॉल को कलेक्ट किया और खुद शूट मारने की कोशिश की, थोड़ा सा चेंज किया इस बार स्ट्रैटेजी को। बहुत डेंजरस हो सकता था ये डिफेंसिव लाइन के लिए। एक बार फिर तसव्वुर के हाथ में बॉल, वापडा एक बार फिर मूवमेंट बनाने की कोशिश।
इस मरतबा लेफ्ट विंग से आए, मगर दो डिफेंडर मौजूद थे सिंध के। बॉल उन्होंने रोकी, आगे निकलते हुए राइट साइड से राइट आउट को बॉल दी, क्रॉस किया आगे जाते हुए, मगर एक मरतबा फिर उनका हमला नाकाम। तसव्वुर मौजूद, यहां से बॉल अली अजीज बॉल को खुद लेके आगे बढ़ रहे हैं, डी में दाखिल होना चाहते हैं, यहां से डी में दाखिल हुए, हिट की मगर गोल पोस्ट से बाहर। अच्छी कोशिश थी अब्बास।
यहाँ पर भी अपने बेसिक गेम को फॉलो करते हैं और पास करके गोल करने की कोशिश करते हैं, शायद ज्यादा अपॉर्चुनिटी क्रिएट हो सकती थी।
जी बिल्कुल, अली अजीज देखें खूबसूरत अंदाज में रिप्ले और उन्होंने पूरी ट्राई की, बड़ी भरपूर ट्राई थी, एंगुलर भी थी, लेकिन यह है कि गोलकीपर उसको पूरा प्रॉपर कवर किए हुए थे और गेंद जो है वो गोल पोस्ट के बैरूनी हिस्से से लग के गेंद गोल लाइन क्रॉस कर गई। सिंध के खिलाड़ी एक स्लैप शॉट के जरिए उन्होंने बॉल खिलाई, राइट आउट के पास है सिंध के राइट आउट बॉल को लेकर तेजी से आगे बढ़ रहे हैं, कोशिश कर रहे हैं वापडा के खिलाड़ी को डॉज करने की, लेकिन उन्होंने डॉज करने की कोशिश की लेकिन गेंद जो है वो साइड लाइन क्रॉस कर गई।
पाकिस्तान वापडा इस वक्त दस गोल की बर्तरी हासिल किए हुए है। पाकिस्तान वापडा का एक और अटैक लेफ्ट साइड से बिल्डअप करती हुई वापडा की टीम, और उन्होंने अपने साथी खिलाड़ी को दिया, वहां पे कोई खिलाड़ी मौजूद नहीं था। गेंद सिंध के खिलाड़ी की हॉकी से टकराती हुई एक बुलंदी से होती हुई गेंद गोल पोस्ट क्रॉस कर गई।
अली, अब ऐसा लग रहा है कि बाकायदा घबराहट नज़र आ रही है सिंध के प्लेयर्स में, फील कर रहे हैं कि कुछ ज़्यादा गोल्स पड़ गए हैं उनको। They they are probably not this bad जितना बुरा उनको वापडा ने दिखा दिया है हमें।
जी बिल्कुल ऐसे ही है, लेकिन आ, मैंने आपको पहले अर्ज़ की कि वापडा एक प्रोफेशनल डिपार्टमेंट है, पाकिस्तान की चैंपियन टीम है। दूसरी जानिब सिंध के यूथ के सारे मुश्तमिल खिलाड़ी वहाँ पे मौजूद हैं, तो खेल रहे हैं। डेफिनेटली तजर्बे का फ़र्क तो है, और वापडा में इस वक्त पाकिस्तान करंट टीम के करंट खिलाड़ी खेल रहे हैं, इंटरनेशनल हैं, ओलंपियंस हैं और पुराने खिलाड़ी भी हैं, तजर्बाकार खिलाड़ी भी हैं, तो फ़र्क तो डेफिनेटली है। लेकिन वो अभी इरफान भाई ने कहा कि मुकाबला तो खूब दिल नातवा ने किया, तो बड़े खूबसूरत बात कि सिंध ने अपनी भरपूर कोशिश की, भरपूर अपनी एफर्ट इनपुट की कि वापडा के खिलाड़ियों को दे, लेकिन बहरहाल तजर्बे का कोई भी शॉर्टकट नहीं होता।
एक बार फिर ख़तरा लाहक था सिंध की टीम को, लेकिन एरर हुआ वापडा की जानिब से, की वजह से गोल पोस्ट में बॉल ना गया। यहाँ पर सिंध कलर्स के प्लेयर्स को डिसहार्टन होने की जरूरत नहीं है, सीखने की जरूरत है। ये लर्निंग कर्व है इन यंगस्टर्स के लिए।
बिल्कुल। उमर भुट्टा ने बॉल खिलाई अपने साथी खिलाड़ी को, तसव्वुर अब्बास के पास बॉल, तसव्वुर अब्बास ने उमर भुट्टा को दी, उमर भुट्टा से दूसरे खिलाड़ी के पास बॉल है, दोबारा बॉल शूटिंग एरिया में मौजूद और कोशिश कर रहे हैं उसको किसी तरीके से स्ट्राइक करें, लेकिन फाउल हुआ। अंपायर मुबशर ने फाउल दिया सिंध के हक में। सिंध कलर के खिलाड़ी एक गलत बॉल खिलाई सिंध कलर के फुल बैक ने, और तसव्वुर अब्बास के पास बॉल, तसव्वुर अब्बास से बॉल उन्होंने अपने लेफ्ट आउट को दी, लेफ्ट आउट से लेफ्ट हैंड, लेफ्ट हैंड से सेंटर फॉरवर्ड, सेंटर फॉरवर्ड के पास बॉल है, इस वक्त शूटिंग एरिया में मौजूद है और जवाद खूब मुकाबला कर रहे हैं, गोलकीपर हैं सिंध कलर के, बड़ा अच्छा खेल पेश कर रहे हैं खुर्शीद, और खूबसूरत गोल, बहुत ही खूबसूरत गोल किया है एजाज ने।
Ejaz joining the action there, reverse stick से फ्लिक मारा और क्या शानदार गोल किया है, कोई मौका नहीं था गोली के पास। एक बार फिर बेहतरीन हॉकी वापडा की जानिब से।
दानिश, ग्यारहवां गोल वापडा की जानिब से। सिंध बाल सिंध के पास, वापडा के हाफ में खुद ही लेके आगे जा रहे हैं। ग्यारह नंबर की जर्सी पहनी है, यहां से रिवर्स पास किया, मगर एक मरतबा फिर उमदा इंटरसेप्शन। वापडा ग्यारह सिंध एक, जैसे कि स्कोर के फर्क से ही वाज़े तौर पे मालूम हो जाती हैं टीम की पोजीशंस।
बहुत ही खूबसूरत पास था ये, लेकिन सही तरह से कलेक्ट नहीं कर पाए इस बार राना।
हार और जीत खेल का हिस्सा होती है। अहम बात यह है कि सिंध के प्लेयर्स इंटरनेशनल प्लेयर्स के साथ खेल के जो तजर्बा हासिल कर रहे हैं, जो टेक्निक सीख रहे हैं, जो पासिंग, वो ज़्यादा अहम है जो उनके मुस्तकबिल में उनके लिए काम आएगी। एक बार
अनडाउटेडली फैसला कुन बर्तरी हासिल कर ली है इरफान इस वक्त वापडा के प्लेयर्स ने, लेकिन कहीं भी कंप्लेसेंट नजर आ रही है। एक बार फिर वही मूव क्रिएट किया, राना के पास बॉल आई और एक बार फिर वो थ्री सिक्सटी टर्न लेकर हिट मारना चाहते थे, अभी भी बॉल उन्हीं के पोजीशन में।
यहाँ से रिवर्स किया उन्होंने, गोलकीपर एक मरतबा फिर मौजूद। खुर्शीद का अच्छा खेल, कॉर्नर की हिट लेने में कामयाब हुए। खूबसूरत चीज़ इस मैच की कि ज़्यादा फाउल प्ले हमें देखने को नहीं मिला, रफ प्ले गेम नहीं मिली और हमारे सीनियर प्लेयर्स, पाकिस्तान टीम में खेले हुए प्लेयर्स इस मैच में खेल रहे हैं, तो सिंध के खिलाड़ियों को इस चीज़ से दिल बर्दाश्ता नहीं होना चाहिए कि स्कोर में इतना डिफरेंस है, बल्कि उसको इस चीज़ को एक एजाज़ के तौर पे लेना चाहिए कि वो इतने बड़े प्लेयर्स के साथ खेल रहे हैं। और इसी दरमियान एक दर्जन गोल मुकम्मल कर लिए वापडा की टीम ने। ये देखें,
हम्म चौथे क्वार्टर के बारहवें मिनट में बारहवां गोल स्कोर किया है और एक और कील ठोक दी है वापडा ने इस वक्त। अलीम उस्मान का गोल था ये। शानदार हॉकी का मुजाहरा किया जा रहा है। तमाम ग्यारह के ग्यारह प्लेयर्स वापडा के अपना किरदार प्ले कर रहे हैं इस वक्त और दबोच के रखा हुआ है सिंध कलर्स की टीम को।
जी हाँ, बारह गोल बारहवें मिनट में चौथे क्वार्टर के, बारह एक। यकीनन सिंध का वो प्लेयर भी लायक तहसीन होगा, काबिल फ़ख्र होगा जिसने एक गोल किया है इस मैच में और इतने सीनियर प्लेयर्स का मुकाबला किया सिंध की टीम ने। आगे भी इन्हें अच्छी टीमों के साथ खेलने का मौका मिलेगा जिससे उनके तजर्बे में इजाफा होगा और नेक्स्ट ईयर या अगले टूर्नामेंट में वो यकीनन इसको यूटिलाइज करके अपनी पोजीशन, अपनी खेल, अपनी स्किल्स को बेहतर करेंगे। एक मरतबा फिर राइट साइड से दाखिल होने की कोशिश की, फाउल की हिट मिली वापडा को, top of the D shooting area के अंदर दाखिल हुए, यहां से प्लेंटी कॉर्नर लेने की कोशिश मगर डिफेंडर मौजूद है, बॉल अभी तक डिफेंडर के पास, मुड़ने का मौका नहीं मिल रहा है उन्हें। वापडा के खिलाड़ी उनके साथ साथ बॉल हासिल की वापडा के प्लेयर ने। एक मरतबा फिर अली अजीज स्टिक वर्क का मुजाहरा करते हुए यहां से कोशिश है उनकी और उन्होंने हल्की सी स्टिक के साथ खूबसूरत पास दिया, शूटिंग एरिया में दाखिल हुए, अभी भी बॉल वापडा के पास, यहां से हिट करने की कोशिश करेंगे और अच्छा मौका देखना ये है। बहुत ही उम्दा, बहुत ही उम्दा खुर्शीद का खेल। ये तेरहवां गोल डिनाई किया खुर्शीद ने, उम्दा कोशिश खुर्शीद की।
इस कॉर्नर में जो गेम हुआ है ना अली, ये डिफरेंस है। फिलहाल रिप्ले दिखाते हैं आपको। बैक स्टिक से फ्लिक करना चाहते थे लेकिन ब्रिलियंट रिफ्लेक्शन का मुजाहरा किया है खुर्शीद गोली ने। इस कॉर्नर में जो गेम हुआ है अली, let's talk about that, क्योंकि एक तरफ सिंध का प्लेयर फंसा हुआ था, उसके साथ भी दो डिफेंडर्स दीवार बन के खड़े हुए थे, वो निकाल नहीं पाया, लेकिन जैसे ही अली के पास बॉल आया उन्होंने बताया किस तरह निकालते हैं बॉल।
बिल्कुल बिल्कुल, और बहुत ही खूबसूरत खेल का मुजाहरा किया, बेहतरीन थ्री डी स्किल इसको बोलते हैं हम लोग, थ्री डी स्किल का मुजाहरा किया और तीन चार खिलाड़ियों को थ्री डी स्किल से बीट करते हुए ग्राउंड में वो अपने डी में सर्कल में दाखिल हुए और बॉल वहाँ से साथी खिलाड़ी को पास की पास की लेफ्ट आउट वहाँ पे मौजूद थे, बड़ा टाइमली, और ये कन्वर्ट कर सकते थे लेकिन कन्वर्ट नहीं हो सकी प्रॉपरली। गोलकीपर ने बड़ा अच्छा खेल का मुजाहरा किया, खुर्शीद ने तीन ट्राइज उनकी जो श्योर शॉट गोल थी वो उस इस मूव में उन्होंने बचाई।
यानी कि आप कह रहे हैं पंद्रह स्कोर हो सकता था वापडा का। <laughs>
इस वक्त मैच का चौथा क्वार्टर जारी है। Chief Minister Balochistan Gold Cup hockey tournament का चौथा रोज़, चौथा क्वार्टर जारी है। मैच पहला मैच है जो कि पाकिस्तान वापडा और सिंध कलर्स के माबैन खेला जा रहा है। और लीजिए इसके साथ ही मैच का इख्तिताम हुआ। एक दर्जन गोल किए हैं इस मैच में सिंध कलर की टीम को वा पाकिस्तान वापडा ने, और पाकिस्तान वापडा ने टोटल इस इवेंट में अब तक जो है वो सोलह गोल कर चुकी है। दो मैचेस खेलकर सोलह गोल किए किए हैं और तीस गोल टोटल हो चुके हैं। इसके अलावा पाकिस्तान वापडा ने दूसरी जो है इस इवेंट की जो हैट्रिक है वो भी कायम की है, जो कि राना वहीद ने की। इस इवेंट की पहली हैट्रिक पाकिस्तान आर्मी की जानिब से कायम की गई थी, जो कि सफ़ीर हुसैन ने की।
Right, let's summarize this match. Brilliant performance by WAPDA. खूबसूरत खेल का मुजाहरा किया वापडा के तमाम खिलाड़ियों ने। अगर हम गोल्स की तादाद बताएं, बारह गोल स्कोर किए वापडा ने, एक गोल स्कोर करने में कामयाब हुई सिंध कलर की टीम। गोल सेव्ड, एक गोल सेव किया वापडा ने, जबकि छह गोल सेव किए खुर्शीद ने। ऑन टारगेट शॉट वापडा के पैदर पे हमले जारी रहे, अठारह शॉट्स ऑन टारगेट थे, जबकि सिंध सिर्फ दो शॉट्स ऑन टारगेट बना पाई। अठहत्तर फीसद बॉल पोजेशन वापडा के पास रहा, जबकि बाईस फीसद बॉल पोजेशन सिंध की टीम के पास रहा। That's the whole story of the match.